Okay, welcome everybody, मैं हूं Gourav Kabra, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। समय दिया हुआ था 6 बजे का, मैं शायद 6 से 1 मिनट पहले ही आ गया, बट क्या करें, इतनी एक्साइटमेंट है क्योंकि आज एक नई सीरीज शुरू करने जा रहे हैं हम, और ये नई सीरीज हो रही है हमारे यूट्यूब चैनल पे live. Just in case YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया कर ही लो, क्योंकि अब लाइन से बेधड़ल्ले से हम लोग अपनी तैयारी करने वाले हैं फॉर our upcoming examinations. अभी जिस वक्त हम ये लाइव स्ट्रीम कर रहे हैं, जो रीसेंट मोस्ट एग्जामिनेशंस है फॉर CMA इंटरमीडिएट 2000 जुलाई 2023। यस I know, इस वीडियो को, इस सेशन को आगे आने वाले टाइम तक काफी सारे बच्चे देखना चाहेंगे, तो मैं आपको बता दूं भले ही जुलाई के लिए ये रेलिवेंट रहा है, लेकिन ये आपके लिए भी उतना ही रेलिवेंट है। मैंने लाइव स्ट्रीम करी है जुलाई वाले बच्चों के लिए, बट जस्ट इन केस आपका एग्जामिनेशन दिसंबर 23 में होगा और आप पूछोगे सर ये देख सकते हैं क्या, देख सकते हैं। इनफैक्ट उसके बियॉन्ड भी होगा तो भी आप देख सकते हैं, because of the very nature of our subject, जो कि जल्दी से बदलता नहीं है। ये सारे सेशंस जो हम करने वाले हैं with respect to financial management बहुत ही अद्भुत होंगे। ये मैं ज्यादा तारीफ खुद की नहीं करूंगा, आप बेहतर जानते हो, मेरे से ज्यादा जानते हो, और आप ही इस सेशन के अंत तक या फिर सेशन के दौरान जो लाइक्स देंगे, कमेंट देंगे और बाकी सारे काम करेंगे, उससे पता चल जाएगा कि हम लोग किस, अ, दिशा में चल रहे हैं। Okay, we'll start this and good evening to everybody, those who have joined, good evening, बहुत बहुत सबका स्वागत है। And I can see so many students already there कि सर बहुत दिन से इंतजार था, we had been waiting for this for a long period of time and yes, here we are. Financial management आज रिवीजन शुरू करेंगे। Uh, financial management for those who are still figuring out कि यार ये कैसे तैयार करना है, क्या करना है, तो मैं आपको बता देता हूं कि there is a good chance that a large number of students are still giving examination in 2016 syllabus. 2016 के सिलेबस के हिसाब से ज्यादा बच्चे एग्जाम दे रहे हैं। सो, उनके लिए ये एक 50 मार्क टॉपिक है। 50 मार्क्स का टॉपिक का मतलब ये है कि पेपर नंबर 10 जो आपका है उसमें ये 50 नंबर का टॉपिक है। 50 नंबर के इस टॉपिक में there is a good chance कि आप 36 मार्क्स के प्रैक्टिकल एग्जाम में अटेम्प्ट करना चाहेंगे अगर आपके प्रैक्टिकल अच्छे हैं तो। If your practical is not on point तो शायद आप 24 मार्क्स का प्रैक्टिकल अटेम्प्ट करेंगे, 12 मार्क्स का शॉर्ट नोट्स अटेम्प्ट करेंगे और बाकी 14 मार्क्स का जो एमसीक्यू, मैच the following और ट्रू और फॉल्स है वो आप अटेम्प्ट करेंगे। सो 14 नंबर तो सभी को अटेम्प्ट करना पड़ेगा, we have nowhere else to go. बात बाकी अब 24 नंबर या 36 नंबर कितने मार्क्स का प्रैक्टिकल अटेम्प्ट करना है वो हमें अंदाजा अभी लग जाएगा। आइए before we start revision with our, uh, topic for the day, उससे पहले एक बार ब्रीफ आइडिया वापस ले लेते हैं कि पेपर पैटर्न एग्जैक्टली है क्या and how are we going to conquer these 50 marks.
आ जाओ जी। तो पहले 50 मार्क्स की अगर मैं बात करूं, देखो ये पहले भी मैंने एबीसी एनालिसिस बना करके डाला है, चैनल पे वीडियो है, देख लेना अलग से। अभी एकदम ब्रीफली मैं बता देता हूं कि क्वेश्चन नंबर 6 जो है ये कंपलसरी है और आपके एग्जाम में एमसीक्यू बोल लो, मैच द फॉलोइंग बोल लो या ट्रू और फॉल्स बोल लो, इन सबसे मिला करके 14 मार्क्स का आएगा ही आएगा। भैया इसके लिए अलग से तैयारी करा देना, करा दूंगा, डोंट वरी, अलग से तैयारी करा दूंगा। कब होगी क्या होगी चैनल पे बने रहने से पता चल जाएगा। इसके अलावा अगर मैं बात करूं ग्रुप 2 की, जो कि है क्वेश्चन नंबर 7, ये टोटल 12 नंबर का है, can be structured as 6 plus 6 और can also be structured as 7 plus 5, यानी पहला क्वेश्चन 7 मार्क्स का या 5 मार्क्स का, दूसरा क्वेश्चन 5 मार्क्स या फिर 7 मार्क्स का। इसमें रेशियो एनालिसिस कंफर्म है, आएगा ही आएगा। बात बाकी कैश फ्लो या फंड फ्लो में कोई एक चीज आएगा। भैया पूरा प्रैक्टिकल आएगा, एकदम प्रैक्टिकल आएगा। कम से कम ये एनालिसिस मैं पिछले कुछ टर्म के पेपर्स को देख करके कह पा रहा हूं, तो I can say कि हाँ रीजनेबली ऐसा ही होने वाला है। इसके अलावा question number 8 would be from working capital management, leverage and dividend मिला करके। आज का हमारा टारगेट यही है, एंड इनफैक्ट आज का नहीं, आने वाले 2-3 सेशंस तक का टारगेट हमारा ये है कि हम क्वेश्चन नंबर 8 को इतना दुरुस्त कर लें कि एग्जाम में, देखो ये भी बहुत ज्यादा जरूरी होता है, पता है आपने पढ़ाई खूब करी, अच्छी बात है, पर स्ट्रैटेजी कहाँ है? क्या आप सोच सकते हो इस लेवल की प्रिपेयर्डनेस की एग्जाम में बैठते ही आपको पता है पहला क्वेश्चन मैं कौन सा अटेम्प्ट करूंगा या करूंगी without even looking at the question? अगर आप इस लेवल के कॉन्फिडेंट हुए ही नहीं हो तो ये सेशन आपके लिए है। बैठिए इधर और समझिए किस तरह कॉन्फिडेंस हासिल किया जाता है, किस तरह पेपर हाथ में आने से पहले पता रहता है कौन सा क्वेश्चन छोड़ेंगे और कौन सा क्वेश्चन सबसे पहले करेंगे। जैसे अगर आज की मैं बात करूं तो आज के एजेंडा के हिसाब से क्वेश्चन नंबर 8 की हम शुरुआत करेंगे। इसमें टोटल 3 चैप्टर्स हैं। Working Capital, अब Working Capital अगर आप अपने आप में देखें तो बहुत बड़ा चैप्टर है। इसमें खास करके दो बड़े चैप्टर्स तो हैं ही, जिसमें एक है Working Capital Management और दूसरा है management of receivables. So these two chapters contribute to Working Capital and then we have Leverage and we have Dividend. भैया we get your point, why you are starting with this. We are starting with this because ये बहुत लल्लू, बहुत आसान चैप्टर्स हैं। Leverage की बात करें या फिर बात करें about Dividend chapter, these are very easy, don't worry, मैं इसका रिवीजन कराऊंगा and that too very very well, बढ़िया कॉन्सेप्ट क्लैरिटी के साथ इनका रिवीजन करवाऊंगा और वो सब अभी इस सेशन में ही हो रहा होगा। तो आज का सेशन तो सुपर डुपर इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा प्रैक्टिस कर रहे होंगे एंड मैं ये इंश्योर करूंगा कि 2016 सिलेबस में आए हुए सारे सवालों को हम इवैल्यूएट करें। भैया what's there in the past? Well past में जाकर के अगर आप सवाल देखते हो तो उसका वो बहुत अच्छा से ना एक अंदाजा लग जाता है कि आने वाले टर्म्स के पेपर कैसे आ सकते हैं। देखो मेरा मानना क्या है, मैं थोड़ा स्टॉक मार्केट वाला आदमी हूं, तो मेरा मानना यह है कि अगर हिस्टोरिकली कोई चीज को आप बैक टेस्ट कर लो तो फ्यूचर भी ना आप कुछ हद तक प्रेडिक्ट कर सकते हो। Exact prediction not possible, still एक लाइकलीनेस का तो पता चलता है ना।
तो मेरा ये कहना है, अगर पास्ट टर्म के क्वेश्चंस को देख करके आपको ऐसा लगता है ये तो लल्लू है, तो फिर समझ लेना कि आपके भी एग्जाम के क्वेश्चन आपसे बनेंगे। ये कॉन्फिडेंस ना अधिकतर बच्चों में होता नहीं है। मैं चाहता हूं प्लीज आप वो कॉन्फिडेंस ना हासिल करो, कैसे भी करके हासिल करो। मैं, मैं बहुत मदद करूंगा इसके लिए। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर 9 की अगर हम बात करें तो इसमें भी तीन चैप्टर्स हैं, कॉस्ट ऑफ कैपिटल और कैपिटल स्ट्रक्चर मिलाकर के कोई भी, कभी एक आता है कभी दूसरा आता है, ये मिलाकर के क्वेश्चन नंबर 9 ए आएगा और 9 बी रिजर्व्ड है फॉर कैपिटल बजटिंग। अब जो मैं बात करता हूँ 36 मार्क्स प्रैक्टिकल, वो तब पॉसिबल है जब आप क्वेश्चन नंबर 7, 8 और 9 करें और क्वेश्चन नंबर 10 छोड़ दें। क्वेश्चन नंबर 10 वैसे तो शॉर्ट नोट्स का है और पढ़ने जाएं तो पोथी है बॉस, पोथी मतलब <laughs> इट्स अ बिग बुक ना। तो अगर हम अपनी बुक के प्रैक्टिकल को देखें तो प्रैक्टिकल बहुत कम हिस्सा है, मैक्सिमम थ्योरी है। तो इतनी सारी थ्योरी पढ़ करके इसका रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट कोई बहुत तगड़ा नहीं है। बट एक मजे की बात बताऊं, ज्यादातर शॉर्ट नोट्स ना ऐसे आते हैं जो आपने क्लास में ही कवर कर लिए प्रैक्टिकल पढ़ते वक्त। नहीं समझे? मैं समझाता हूं। For example they would ask you define financial leverage. तो Financial Leverage क्या है, उसका फॉर्मूला क्या है, उसका एप्लीकेशन क्या है, इतना क्लास में भी हमने पढ़ा हुआ है। If you can make a short note around it तो फिर आपका तैयारी हो गया। They will ask you questions around कि what is debt service coverage ratio, you have learned about it. अगर उसका फॉर्मूला याद है, थोड़ा बहुत उसका अंदाजा है, तो फिर आप उसको भी लिख सकते हो। They will ask you about um, possibly questions like, uh, capital gearing ratio, तो वो भी बताया जा सकता है। तो इस तरह के ना छोटे-छोटे क्वेश्चंस बनते हैं। स्वेट इक्विटी शेयर्स के बारे में पूछते हैं। सो ये छोटे-छोटे ऐसे क्वेश्चंस हैं जिनके बारे में आपको अंदाजा पहले से है। हाँ, ये बात एकदम सही है कि शॉर्ट नोट लायक तैयारी शायद नहीं होगी हमारी, बट अगर फंस रहे होंगे, प्रैक्टिकल नहीं बन रहा होगा, तो शॉर्ट नोट बनाने लायक स्थिति हो जाएगी। उसके ऊपर कैसे पढ़ना है, क्या पढ़ना है, वो भी मैं बता दूंगा। अभी फिलहाल हम लोग प्रैक्टिकल को ध्यान में रखते हुए और इस उद्देश्य के साथ, इस ऑब्जेक्टिव के साथ पढ़ाई करेंगे that we want to attempt all 36 marks practical in this part and let's see how do we do. ठीक है ना। तो ये हो गया अपना यहाँ पे पूरी तरह से एक पेपर पैटर्न का analysis and now we are starting off with today's topic, today's agenda. आज का एजेंडा अगर मैं बताऊं तो इसके लिए प्रॉपर नोट्स आपको दिए गए हैं। If you are still not able to find out कि नोट्स कहाँ हैं, तो नीचे आपको लिंक मिल जाएगा, इसी, इसी स्ट्रीम के नीचे एक लिंक मिल जाएगा, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। पहला ही लिंक है, नोट्स डाउनलोड करके रखो। वैसे मैंने आपको समय दिया था, मैंने ये 2 दिन पहले ही नोट शेयर कर दिए थे ताकि जिन जिन को प्रिंट करना है वो प्रिंट कर पाए। आप में से कितने प्रिंट करके आए हैं चैट में लिखो जरा, और जिन्होंने नहीं भी किया कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, अभी भी कर सकते हो क्योंकि आज मोटा-मोटी डिस्कशंस ही होंगी अराउंड द कॉन्सेप्ट्स। ठीक है ना। सो आप प्रिंट अपने हिसाब से कर सकते हो। इट्स अ 20 पेज, uh, डॉक्यूमेंट, ज्यादा नहीं है पेजेस, और इसमें हम लोग 3 चैप्टर्स को रैप अप करेंगे। आइए शुरुआत करते हैं।
सबसे पहले इसको मैंने पार्ट वन का नाम दिया है, ऐसे ही पार्ट टू और पार्ट थ्री भी आएगा, जल्द उसकी अनाउंसमेंट्स हो जाएंगी। चलो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले एक एक करके ना सारे टॉपिक्स को हम लोग पढ़ने वाले हैं यहाँ पे, और सारे टॉपिक्स को जैसे ही हम लोग पढ़ रहे हैं वैसे ही सबसे पहला नाम ही आता है यार Dividend का। Dividend सच बता रहा हूं मैं, आप सभी लोग भी ना जरा चैट में लिख दो कैसा लगता है ये चैप्टर। मुझे तो बवाल इजी लगता है। कुछ छोटे मोटे फॉर्मूले हैं, कुछ छोटे मोटे इधर उधर के मॉडल्स हैं, पढ़ करके जाओ बढ़िया नंबर आएंगे। कैसे? पहला वॉल्टर मॉडल। भैया साथ साथ ना थोड़ा सा ऐसे हम लोगों ना इनपुट्स एक्स्ट्रा कुछ दे देना। लो जी मैं बता देता हूं इनपुट। वॉल्टर मॉडल का नियर अबाउट, मतलब बोल सकते हैं, हालांकि ये बोलना थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल है, but there is a hundred percent probability कि अगर Dividend से सवाल आया तो वॉल्टर का ही आएगा। भैया क्या बोल रहे हो? अरे मैं नहीं बोल रहा, डेटा बोल रहा है। मैंने पास्ट टर्म के जितने पेपर्स उठा करके देखे 2016 सिलेबस में मैक्सिमम जगह ये वॉल्टर ही पूछ रहे हैं। इनको याद ही नहीं आ रहा कि गॉर्डन भी सिलेबस में, इनको याद ही नहीं आ रहा एमएम से भी पूछा जा सकता है, इनको याद ही नहीं आ रहा लिंटर्स मॉडल भी है, बहुत सारे और भी मॉडल्स है, पर ये पूछते ही नहीं है। इनको भाई खासा लगाव है वॉल्टर मॉडल के साथ। तो यार हमें पता तो नहीं एग्जाम में क्या आएगा, बट अगर वॉल्टर आने ही वाला ऐसा लगता है हमें तो अच्छे से पढ़ लो भाई। आओ जी वॉल्टर मॉडल पढ़ते हैं। वॉल्टर मॉडल में कुछ चीजें हैं जिनको हमको ध्यान से पढ़ना है, जिसमें पहला चीज आता है फॉर्मूला। अगर हम इसके फॉर्मूले पे गौर करें तो इसका फॉर्मूला हमको क्या कहता है? इसका फॉर्मूला हमको ये कहता है कि आप किसी भी शेयर की प्राइसिंग कर सकते हो। इसके लिए आपको बस ये पता होना चाहिए कि उस शेयर का ईपीएस क्या है, उसका डीपीएस क्या है, उसका रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट क्या है और उसका कॉस्ट ऑफ इक्विटी क्या है। चार इनपुट, सिर्फ चार इनपुट अगर आपको पता होंगे तो आप सवाल बना पाओगे। अब इसका फॉर्मूला अगर आप देखेंगे तो इसका फॉर्मूला है D plus R by K and bracket के अंदर E माइनस डी। भैया ये क्या समझाओगे? एकदम समझाऊंगा। यहां D जो है वो है Dividend पर शेयर। अगर सवाल में नहीं दिया हो रहा है तो चिंता मत करना, ईपीएस पे पे आउट रेशियो मल्टीप्लाई करना है ना, मिल जाएगा डीपीएस। जैसे एग्जांपल के तौर पे अगर ईपीएस दिया हुआ है फाइव एंड पे आउट रेशियो दिया हुआ है sixty percent, so five into sixty percent will be three, so that will be DPS, dividend per share. Next is E. E stands for EPS, earnings per share. Earnings per share वैसे तो दिया हुआ रहेगा, but just in case it is not given, you can still calculate that. For this you need net income. Net income में से डिडक्ट करना पड़ेगा, you need to deduct what? Preference dividend, जिसको मैंने लिखा है पीडी। तो नेट इनकम लेना, उसमें से पीडी माइनस करने ना मिल जाता है पाफेश। पाफेश का मतलब profit available for equity share holders, profit available for equity share holders, पाफेश का फुल फॉर्म है ये, ठीक है। तो पाफेश मिल जाएगा by deducting PD from net income and then you just divided by number of equity shares. If you are able to do so, आपका ईपीएस हो जाएगा, चिंता मत करो, मैं करवा दूंगा। इसके अलावा R, R is return on investment. Return on investment आमतौर पे ये दिया हुआ रहेगा, नहीं भी दिया हुआ रहा तो बहुत आसान है इसको कैलकुलेट करना। जैसे रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट में एक वेरिएंट होता है जिसे हम कहते हैं return on equity. How do we find this? Very simple, you have to just observe at PAT divided by value of equity.
तो आपको इक्विटी की वैल्यू के मुकाबले देखना आपका नेट इनकम क्या हुआ है। पैट को नेट इनकम भी कहते हैं। तो जितना भी आपका इक्विटी का वैल्यू होगा उसके मुकाबले जो भी आपका इनकम जनरेट हुआ, आपका नेट इनकम जनरेट हुआ, उससे आप आर ओ ई कैलकुलेट कर सकते हैं। एग्जाम्पल है, आपको प्रैक्टिस करने को मिलेगा। So you can do that and इससे आर निकल जाएगा। Next up is K. K is cost of equity. कभी कभी ये लोग कॉस्ट ऑफ कैपिटल बोल करके भी देते हैं। उस केस में एक चीज ध्यान रखिएगा, इसको कैलकुलेट करने के कई तरीके हैं। हम इसके कई तरीकों में CAPM सीखेंगे, ठीक है। CAPM होता है कैपिटल एसेट प्राइसिंग मॉडल, वो बात की बात है। बट एक मैं कह सकता हूं जुगाड़ टेक्निक है, और वो है कि पी रेशियो को लेकर के उसका रेसिप्रोकल कर दो। तो कई बार सवालों में ना पी रेशियो दिया हुआ रहता है, पी रेशियो को पकड़ करके उसका रेसिप्रोकल करने से भी के निकल जाएगा। सो ये भी एक हैक है, याद रखने वाली बात है। तो देखो मैं वापस रिपीट कर दूं, वॉल्टर मॉडल में चार ही चीजों का ख्याल रखिए, प्लीज चार चीजों का ख्याल रखिए, मेरे साथ दोहराइए। पहला क्या है? Dividend पर शेयर। दूसरा क्या है? अर्निंग पर शेयर। तीसरा क्या है? आर। और चौथा क्या है? के। यहां पे E stands for EPS, formula net income minus PD divided by number of equity shares. DPS is dividend per share, which is EPS into payout ratio. R is cost, sorry, R is return on investment और return on asset और return on capital, किसी भी नाम से आ सकता है, IRR तक के नाम से आ सकता है। And then K stands for cost of equity और cost of capital. Simple, चार चीजों का ख्याल रखेंगे, सवाल बना लेंगे, बनवाऊंगा, थोड़ी देर रुकिए। अब कंक्लूजन्स की बात करते हैं। ये मॉडल बड़ा अतरंगी है, ये मॉडल तीन तरह के कंक्लूजन की बात करता है। ये पहले तो ये कहता है कि कंपनी कैसा कर रही है ये बताओ। अगर कंपनी हमारी मांगों से बेहतर कर रही है तो हमको Dividend नहीं चाहिए। काय को? Because we would want कि कंपनी हमको Dividend दे ही ना, उल्टा जो कमाया री इन्वेस्ट करके हमको और ग्रोथ लाके दे। Sounds very logical. अब आप खुद सोचो, मैं अगर यहां पे बैठे बैठे आपको 20% रिटर्न दिलवा रहा हूं तो आप क्यों मुझसे पैसे मांगना चाहोगे? आप रादर यही चाहोगे भैया आप अपने पास ही रखो, आप हर साल 20% बना बना के हमको दो, क्योंकि आपके बस का तो है नहीं 20%। सो ऐसे में इफ 20% इज, वैसे 20% मेरे भी बस का नहीं है, it is very hard to get 20% frankly speaking, even if आप कितने भी स्टॉक मार्केट के सूरमा हो जाएं, 20% is actually very tough, but उस पर बाद में आएंगे। अभी के लिए मैं आपको बताता हूं कि देखो आपको ये देखना है कि आपकी जो मांगे हैं, आपकी जो मांग है वो होता है K, that is your cost of capital और cost of equity. You have to check whether R is greater than K or less than K. If R is greater than K, then you are getting more than what you want. आपको चाहिए 10% मिल रहा है, 12, मजा ही तो आ रहा है। जब मजा आ रहा है तो don't ask for Dividend. In fact you should say company को जाकर के कि भाई मेरे को Dividend नहीं चाहिए, 0% पे आउट। 0% पे आउट का मतलब होता है ईपीएस में 0% मल्टीप्लाई होगा, अल्टीमेटली Dividend 0 आएगा। सो सीधा सीधा हिसाब है, अगर आर के से ज्यादा होगा तो आपको Dividend नहीं चाहिए। एक और हैक बताता हूं यार, आप भी क्या याद रखोगे, एग्जाम में ज्यादातर क्वेश्चंस इसी कंडीशन पे बेस्ड आउट होते हैं।
95% सवाल तो इसी कंडीशन पे बनते हैं जहां आर थोड़ा ज्यादा होता है और के थोड़ा कम होता है। और फिर वो ये हिम्मत भी करते हैं आपसे पूछने की कि तुम्हारे हिसाब से ऑप्टिमम पे आउट क्या है। मतलब एक बच्चा रट के जाना, मैं बस जैसे एक एग्जांपल के लिए बता रहा हूं, कोई बच्चा रट के भी जाएगा ना वो राइट करके आ जाएगा। क्यों? क्योंकि हर सवाल में ऑप्टिमम 0% ही आता है। अगर आप इस बात से रिलेट नहीं कर पा रहे हो तो आपने प्रैक्टिस कम करी है, और अगर आपने प्रैक्टिस खूब करी है, आपको पता है एकदम सही बात बोल रहे हो भैया, हर जगह 0% ही आंसर आता है। क्यों पता है? क्योंकि they have a typical mindset, हर बार इनका आर के से पता नहीं क्यों ज्यादा ही होता है सवाल में, जब जब आर के से ज्यादा होगा ऑप्टिमम पे आउट 0 ही परसेंट होगा। आपने अगर ये चीज नोटिस करी है, चैट में डालो जरा। इसके अलावा आर के से कम भी हो सकता है। वैसे अगर आर के से कम हो गया मतलब सोचा था क्या क्या हो गया, आपने मांगा 10%, कंपनी दे रही 6%, नहीं चाहिए हमको ऐसी कंपनी, तो हम क्या बोलेंगे, देख भाई जो कमाया ना सब मेरे को दे दे, मैं बेटर मैनेज कर लूंगा, ठीक है। So in that case you are asking for 100% pay out, and 100% pay out means जो कमाया सब दे दो भाई। EPS is equal to DPS, EPS is equal to DPS. So if that can happen, we will ask for that. And Walter साहब का यह भी कहना है कि भाई अगर तुमको जो चाहिए वही एग्जैक्ट तुमको कंपनी दे रही है, then you are indifferent. अब तुम क्या ही बोलोगे, 0 भी नहीं बोल सकते, 100 भी नहीं बोल सकते, बीच का भी कुछ नहीं बोल सकते, तो तुम इनडिफरेंट हो। कंपनी को जो करना है करने दो। कंपनी बोलती है 70% देंगे तो 70% सही, 20 तो 20 सही, हमको कोई फर्क नहीं पड़ता, कंपनी जो देगी चुपचाप ले लेंगे। Clear? So this is the third condition. इसके अलावा वॉल्टर में कुछ नहीं है, nothing is there in Walter. आप अगर इतना जानते हो, आप समझ लो आपका वॉल्टर का हिसाब किताब हो गया। आप यकीन नहीं करोगे, आप बोलोगे नहीं नहीं ऐसे थोड़ी ना यकीन हो जाएगा, करवा देता हूं यकीन। आइए कुछ सवाल देख लेते हैं। मेरे को जितना याद है वॉल्टर पे कुछ सवाल तो हैं हमारे पास। मैं थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आ रहा हूं फटाफट फटाफट, and I am looking at the potential question. ओ जो ओ जो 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 लो जी मिल गया एक पोटेंशियल क्वेश्चन। क्या पूरा एग्जाम का क्वेश्चन है हमारे पास में। यह है जून 2019 के एग्जाम में आया हुआ 5 नंबर का Dividend का सवाल। किस पे सवाल है? वॉल्टर मॉडल पे। हमें यह चेक करना है हमसे होगा कि नहीं होगा, ठीक है ना। आओ जी जरा इसको डिस्कस करेंगे, बट उस, उससे पहले एक बार ना चैट सवाल लेता हूं, क्योंकि लगातार बोल रहा हूं मैं, चैट पे मैंने गौर नहीं किया है। क्लियर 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 क्लियर। बच्चे बोल रहे हैं सर मजा मजा मजा, ओके ओके। बच्चे सौम्यजीत बोल रहे हैं सर आपका रिवीजन देख के CMA Inter ग्रुप 2 निकल गया था, क्या बात है, परफेक्ट। सर पेपर 8 का भी रिवीजन होगा क्या? जल्द अनाउंसमेंट उसकी भी आ जाएगी, डोंट वरी।
आओ जी, सबसे पहले क्वेश्चन नंबर एट बी देखते हैं। अच्छा, मैंने जैसे बोला था ना वैसे ही ये एट बी आया हुआ है ये, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे अपने को हिल्सन लिमिटेड का सवाल दिया गया है जिसमें earnings of the company has been reported. Company की अर्निंग है चार लाख रुपए की, जबकि इसके पास इक्विटी है चालीस लाख की। एक मिनट बच्चा लोग, एक मिनट, एक मिनट, मैंने थोड़ी देर पहले आपको समझाया था कि ये दोनों चीजों से क्या निकलेगा। वापस मौका दे रहा हूं आपको। आपको देखो कभी भी किसी भी सवाल को बनाते वक्त ये ख्याल पहले करना है मेरे को किस किस इनपुट का दरकार है, ठीक है। क्योंकि ये सवाल वॉल्टर मॉडल का है तो कैसे सॉल्व करते हैं ये भी सीखो। आपको चार इनपुट ढूंढने हैं। अरे आंसर बाद में आएगा, पहले इनपुट ढूंढो ना। आप ईपीएस, डीपीएस, आर और के, ये चार चीजें खोजोगे, ठीक है ना। फिलहाल के लिए मुझे यहां पे अर्निंग्स ऑफ द कंपनी दी गई है जो कि होता है net income of the company, जो कि है चार लाख रुपए। मुझे यह भी पता है कि इस कंपनी के पास में कैपिटल चालीस लाख रुपए का है। क्या कोई मुझे इससे एक इनपुट निकाल करके दे सकता है? There is one input which can be calculated using this, only these two information. बताओ मुझे चैट में कि क्या चीज आ रहा है और कितना आ रहा है। चार इनपुट हमें खोजने हैं दोस्तों, मैं आपके लिए वापस लिख देता हूं। We need EPS, we need DPS, we need R and we need K. बोलो बच्चा लोग। बच्चे बोल रहे हैं सर ईपीएस आ जाएगा, आ, कुछ बच्चे के की तरफ भी जा रहे हैं। ईपीएस वाले तो ऑब्वियसली uh, है ही। एंड कविता पूछ रही है सर न्यू सिलेबस के लिए एप्लीकेबल है क्या? एकदम एप्लीकेबल है, you can watch. New syllabus वाले डेफिनेटली वॉच करें, मतलब देखें। ओके, यहाँ पे बच्चे अलग-अलग आंसर दे रहे हैं, मैं बता देता हूं। देखो इन दोनों इंफॉर्मेशन से तो डायरेक्टली आर की वैल्यू निकल रही है। आर का फॉर्मूला होता है net income by equity capital, तो उस हिसाब से चार लाख डिवाइडेड बाई चालीस लाख इंटू हंड्रेड करने पे ये टेन परसेंट आएगा। So R will be equal to ten percent, ठीक है ना। यहाँ पे आपको ऐसा दिख नहीं रहा होगा, आप दिखेगा। Next up is PE ratio. Okay, बच्चा लोग ना इतना फास्ट, मैं आप समझा वो लोग एट परसेंट क्यों चिल्ला रहा था। बच्चा लोग पी रेशियो को देख करके बहुत एक्साइटेड हो गया, बोला अरे पी आ गया, पी आ गया, पी आ गया। उनको पता है पी से क्या निकलेगा, पी से निकलेगा के। के का फॉर्मूला होता है one by P ratio and they have exactly done that. अब मेरे को समझ में आया बच्चे लोग इसकी बात क्यों कर रहे थे, because they have already done one by twelve point five and the result is eight percent. अब मेरी बात सुनना, वैसे आपका रिजल्ट आया होगा इसमें twelve point five divide equal to ना जीरो पॉइंट जीरो एट आया होगा, zero point zero eight is equal to eight percent. अब मेरी बात सुनो, मैंने आपको पहले ही कहा था कि ज्यादातर सवालों में आर के से ज्यादा होता है, यहां पे भी हो रहा है, देख लो जरा, आर आया टेन परसेंट, के आया eight percent, so definitely R is greater than K.
सही है भैया, एकदम सही है। चलो ठीक है, आगे Dividend पेड दिया हुआ है 3,20,000 और नंबर ऑफ शेयर्स दिया हुआ है 40,000। काम आसान हो गया। अब यहां से ईपीएस और डीपीएस बड़े आराम से निकल जाएगा, क्योंकि आपके पास इनकम भी है, आपके पास Dividend भी है, आपके पास टोटल नंबर ऑफ शेयर्स भी है। इन तीनों इंफॉर्मेशन को यूज करके ईपीएस डीपीएस सब निकल जाएगा। जरा देखूं मैं चैट में किस किस ने जवाब दिया है। तो चैट में बच्चे लगातार जवाब दे रहे हैं। ईपीएस, अ, 10 का रिजल्ट आया, एकदम परफेक्ट है। EPS is 10, DPS is 8। क्या बात है, बहुत ही बढ़िया। बच्चे लोग एकदम पहले से रेडी थे। भैया ईपीएस कैसे आया? 4 lakhs divided by 40,000 shares, so that is 10। And DPS कैसे आया? 3.2 lakhs divided by 40,000 and this is 8। Walters आपके मॉडल का ना आपने पूरा का पूरा पोस्टमार्टम ही कर दिया। चार इनपुट जरूरी थे, चारों खोज दिए, खत्म, गेम खत्म। अब जो पूछेगा आपका रिजल्ट आ जाएगा। देख लेते हैं, पहला हमसे ये पूछ रहे हैं करंट मार्केट प्राइस बता दो कंपनी का, बता देंगे जी। फॉर्मूला होता है P is equal to D plus R by K bracket के अंदर E minus D whole divided by K। Clear? अब इस फॉर्मूले के हिसाब से D होता है DPS, so DPS is 8, R होता है 10% 0.10, K होता है 8% 0.08, ब्रैकेट के अंदर 10 minus 8 and whole divided by 0.08। चलो जी इसको सॉल्व करो जरा, एक ही बार पे कैलकुलेटर में किया जा सकता है ये, करो मेरे साथ। 2 into point one divided by point zero eight plus eight divided by point zero eight. भैया बाउंसर गया, क्या करवाया आपने? ठीक है टाइम लगेगा थोड़ा, हो जाएगा। मैंने क्या किया, 2 को लिया, मल्टीप्लाई किया 0.10 से, डिवाइड किया 0.08 से, जो आया उसमें ऐड किया 8 और फिर टोटल को डिवाइड किया 0.08 से। रिजल्ट आया 131.25, 131.25, एकदम सही, सारे बच्चों का जवाब यही आ रहा है, परफेक्ट। 131.25 एकदम सही जवाब है, परफेक्ट। क्लियर? ये हुई ना बात, परफेक्ट, मजा आया भाई। दूसरे सवाल में चलते हैं। दूसरे सवाल में बोल रहा है कि क्या कंपनी का ऑप्टिमम पे आउट चल रहा है क्या? मतलब मैंने बोला रट के जाओगे तो भी आपका करेक्ट हो जाएगा। ऑप्टिमम पे आउट तो भैया 0% होगा। वाई 0%? अच्छा वैसे ये तो कहीं के भी नहीं रहे, इनका, इनका टेक्निकली पे आउट रेशियो यहाँ पे आ रहा है 80%। 80 तो वॉल्टर साहब का कोई रिकमेंडेशन ही नहीं है। वॉल्टर साहब बोलते हैं या तो 0 या तो 100, एकदम एक्सट्रीम बात करते हैं, बीच की बात नहीं करते। तो इनका तो रॉन्ग है, अब सही क्या है ये बताना है। तो भाई सही होने वाला है 0%, यानी वॉल्टर साहब की अगर रिकमेंडेशन मानो तो वॉल्टर साहब के हिसाब से Dividend देने का नहीं।
नहीं देने का तो नहीं देने का। हम वापस से प्राइस कैलकुलेट करेंगे और देखेंगे क्या प्राइस 131.25 से ज्यादा आ रहा है क्या, टेक्निकली आना चाहिए। अगर 131.25 से ज्यादा नहीं आया तो काएगा वॉल्टर साहब का मॉडल। तो इसीलिए अपने को इसको ज्यादा लाके दिखाना है। कैसे आएगा, सिंपल है। आओ जी वापस से पी कैलकुलेट करेंगे। अब की बार जब पी कैलकुलेट करेंगे तो डी को लेंगे 0, so this will be 0 plus 0.10 divided by 0.08 bracket में 10 minus 0 whole divided by 0.08। Perfect है। So 10 into 0.1 divided by 0.8 divided by 0.8, 0.08 sorry, 156.25, 156.25 आ गया ज्यादा, वो तो आना ही चाहिए था क्योंकि वॉल्टर साहब का रिकमेंडेशन है, प्राइस तो बढ़ना ही चाहिए था। So price will increase from 131.25 to 156.25 provided the company listens to us. हमारा ये कहना है कि कंपनी को Dividend देने की जरूरत नहीं है। कंपनी जो कि 8 रुपए का Dividend दे रही थी, हम तो इनको बोल रहे हैं मत दो, उल्टा मत दो, नहीं दोगे तो तुम्हारे शेयर होल्डर ज्यादा खुश हो जाएंगे तुमसे। एंड एग्जैक्टली वही हो रहा है। The shareholders will be rewarded, the share price will go up because the company has agreed to the conclusions mentioned by Walter. बोलो जी, बोलो जी, बोलो जी, समझ में आया यहां तक? 156.25 भी आया, परफेक्ट, बहुत ही बढ़िया। अब अब कई बच्चे बोलेंगे ऐसा थोड़ी ना आएगा एग्जाम में। आंखें खोल के देख लो प्लीज, स्क्रीन पे आपके ये Dividend चैप्टर का सवाल एग्जाम में आया हुआ है। कब? जून 2019। अब बोलेंगे भैया 2019 बहुत दूर है। अरे बीच के पेपर्स अवेलेबल नहीं है, आप समझो जरा। 2020 में एग्जाम्स हुए नहीं, 2021 में ऑनलाइन एग्जाम्स हुए, पेपर्स आए नहीं बाहर, तो हमारे पास डेटा नहीं है उन सालों का। तो आप ये कभी मत सोचना कि भैया बीच के पेपर्स जो हैं वो पेपर्स, अच्छा मैक्सिमम तो कैंसिल हुए थे एग्जाम्स, तो ऐसा भी नहीं है कि हमारे को इस, हमारे पास डेटा की कोई कमी है, डेटा है ही नहीं। इस सिलेबस में 2016 के सिलेबस में ना ज्यादातर एग्जाम्स नहीं हो पाए थे because of Covid and all those things, तो उसी वजह से इतने कैंसिलेशन है कि हमारे पास ज्यादा पेपर्स अवेलेबल नहीं है, जितने हैं वो सारे मैं आपके लिए लेकर के आया हूं। तो अब भी हम लोग मेरे ख्याल से कितने कर रहे हैं, अ, 6 टर्म्स हैं आई थिंक, 6 टर्म्स के क्वेश्चंस हमारे पास हैं, और एक अभी लेटेस्ट वाला जो टर्म है जो अभी एग्जाम हुआ था उसको तो अलग से देखना पड़ेगा, वो CMA FM का यार डेंजरस पेपर आया था, तो वो क्या था उसको अलग से हम लोग देखेंगे। मैं बात कर रहा हूं जनवरी 2023 वाले का, अलग से रिव्यू करेंगे। चलो जी, ये वॉल्टर साहब का सवाल तो यार बन गया। भैया और भी दिखा दो, आप बोल रहे थे बार बार आता है। चलो जी बार बार आता है तो और एक दिखा देता हूं। लो जी, जून 2018 में भी आया है। अब बच्चे ना कैलेंडर एनोमली बना लेंगे, वो अच्छा ये हर बार जून में आता है। तो आपको बता दूं ऐसा जरूरी नहीं है, ठीक है। बोलेंगे हर बार जून में आता है तो इस बार अपने टर्म में भी आ रहा है, है ना। ठीक है भाई, अगर आप ऐसा सोच के जाना चाहते हैं तो जाइए, बट मैं तो रेकमेंड नहीं करूंगा। एनीवे, सवाल देखते हैं, देखते हैं हमसे बनेगा कि नहीं बनेगा। सवाल में अपने को ईपीएस दिया हुआ है, ठीक है, ईपीएस is six rupees. इसके अलावा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट दिया हुआ है which is twenty percent and rate of return required by share holders, जो rate of return required by share holders होता है उसको हम कहते हैं के। क्या कहते हैं? के। तो भाई यहां पे अपने पास में आ रहा है R is equal to twenty percent, K is equal to sixteen percent. मैंने पहले ही कहा था ज्यादातर सवालों में आर के से ज्यादा होता है, यहां पे भी ज्यादा है। R is twenty percent, K sixteen percent, बाद बाकी हम सब जानते हैं यहां क्या होने वाला है। सवाल में अपने को ये पूछ रहा है कि approximate dividend pay out ratio बताओ so that the share price is equal to forty four rupees. तो अब थोड़ा अलग कर दिया इन्होंने, इन्होंने आपसे प्राइस ना पूछ करके डी पूछा है, डिविडेंड। भैया पूछा तो पे आउट है, आप डिविडेंड निकालो ना, डिविडेंड निकालते ही आपका आ जाएगा पे आउट भी। पे आउट का जिन जिन को नहीं पता फॉर्मूला होता है pay out ratio is equal to DPS by EPS into hundred. अब कई बच्चे बोलेंगे ये तो सवाल फर्स्ट टाइम देखा है, मान ही नहीं सकता मैं, बुक का सवाल है, अपनी मैट में है ये सवाल, इससे पहला वाला सवाल भी था और ये भी है, सब मैट के सवाल है बॉस। आप ये मत बोलना ये कभी देखा नहीं है, भूल गए अलग बात है, ठीक है, बट अदरवाइज ये बन जाएगा। कैसे, एक एक करके सारे इनपुट्स की बात करते हैं। सबसे पहले मुझे ईपीएस नजर आ रहा है सिक्स, आर नजर आ रहा है ट्वेंटी परसेंट, के नजर आ रहा है सिक्सटीन परसेंट। तो भाई ये सारे इनपुट मेरे पास है, सिर्फ डी नहीं है, तो डी निकल जाएगा। अच्छा प्राइस भी हमारे पास, प्राइस is equal to forty four, ठीक है ना। तो आओ जी जरा एक बार फॉर्मूले में डालते हैं। वॉल्टर मॉडल के हिसाब से फॉर्मूला होता है P is equal to D plus R by K bracket में E minus D whole divided by K। जो बच्चे मुझसे पढ़े हैं, वैसे तो यूट्यूब चैनल पे सभी का स्वागत है, पर जो बच्चे मुझसे पढ़े हैं उनको पता है कि भैया को फॉर्मूला लिखना बहुत ज्यादा पसंद है, इसी से याद होता है, ठीक है ना। आप भी हैबिट डालिए फॉर्मूले लिखने की, फॉर्मूले नहीं लिखेंगे तो याद नहीं होगा, सच्ची बात है। चलो आओ जी एक एक करके जो जो चीज हमें पता है लिख लेते हैं उसकी वैल्यू। तो भाई प्राइस है फोर्टी फोर, प्राइस है फोर्टी फोर, ठीक है। डिविडेंड अपने पास में है नहीं, नहीं है कोई बात नहीं, रहने दो इसको। डिविडेंड नहीं है तो एक बार रहने दो इसको। R is equal to twenty percent, K is equal to sixteen percent. Earnings कितनी दी हुई थी, छह रुपए दी हुई थी, सिक्स। डिविडेंड अभी भी नहीं पता, होल डिवाइडेड बाई zero point one six, ठीक है ना। आइए जी इसको सॉल्व करेंगे। सॉल्व कैसे करें, फोर्टी फोर और पॉइंट सिक्स को आपस में मल्टीप्लाई कर लो, पॉइंट वन सिक्स को, forty four into point one six, this is equal to seven point zero Four is equal to D plus point two by point one six होता है one point two five six minus D, और seven point zero four is equal to D plus seven point five zero minus one point two five D, और zero point two five D is equal to seven point five zero minus seven point zero four, zero point four six आना चाहिए possibly. Therefore D is equal to 0.46 divided by 0.25, 1.84। Dividend का वैल्यू आ रहा है 1.84 और काफी सारे बच्चे ऑलरेडी करके बैठे हैं। I can see Archie, Nitesh, Tanmay, Enoch, इनके तो जवाब पहले ही आ गए। भैया 1.84 आ रहा है। अरे 1.84 पे क्यों रुके, मुझे पे आउट बताओ, मुझे बताइए प्लीज पे आउट रेशियो कितना आ रहा है। That is fairly easy, very easy to calculate. Okay, uh, Sweety का क्वेश्चन है, सर मैंने कभी FM एकदम भी नहीं पढ़ा है, क्या मैं ये सेशंस कर सकती हूँ? अनफॉर्चुनेटली नो। देखो मैं किसी की भी, मैं, मैं बहुत कॉन्फिडेंस बिल्ड करना चाहता हूँ सबका, पर झूठा नहीं, ठीक है। अगर आपने FM कभी देखा ही नहीं है तो आप कॉन्सेप्चुअली एकदम भी रेडी नहीं हो, ठीक है। ये रिविजन आपके लिए नहीं है, ये रिवीजन उनके लिए जिन्होंने, अरे भाई आपने नींद में भी क्लास बिता दी ना, अगर आप क्लासेस गए हो एक बार, कुछ तो सुना है आपने, तो भी आप बच जाओगे इससे। लेकिन अगर आपने FM कभी टच भी नहीं किया तो शायद आपके लिए ये सेशंस नहीं है। पहले थोड़े FM के कॉन्सेप्ट दुरुस्त कीजिए, तब आकर के इन रिवीजन सेशंस को देखिए। बोलो जी, क्या ये हुआ कि नहीं हुआ? 30.67% आ रहा है, एकदम परफेक्ट है। पे आउट रेशियो का जो फॉर्मूला होता है वो होता है D by E into 100। So D is 1.84, E is 6 into 100, so this is equivalent to 30.67 percentage. 30.67 percentage अपना पे आउट रेशियो आया होगा। Clear? Pay out ratio is equal to 30.67 percentage. बोलो जी, क्लियर है यहां तक? पक्का? डन, परफेक्ट। राधिका पूछ रही थी सर नोट्स का है, नोट्स डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, डाउनलोड कर लीजिए प्लीज।
चलो जी, वोल्टर साहब का हो गया एक बार का हिसाब किताब। अब वापस नोट्स में आगे चल रहे हैं और देख रहे हैं हमको नेक्स्ट क्या पढ़ना है। तो भाई वॉल्टर मॉडल तो हमने पढ़ लिया, अब नेक्स्ट जो हमारे सामने है वो है गॉर्डन्स ग्रोथ मॉडल। बहुत अच्छा मॉडल है एंड ये मॉडल वापस आपको एक बार और पढ़ना पड़ेगा जब आप कॉस्ट ऑफ कैपिटल पढ़ रहे होंगे तब, ठीक है। तो वो बाद में देखेंगे, उससे पहले एक बार यहां देख लेते हैं। तो गॉर्डन ग्रोथ मॉडल क्या है मैं समझाता हूं। गॉर्डन ग्रोथ मॉडल वो मॉडल है जहां पे हमको किसी भी शेयर का टर्मिनल वैल्यू अगर कैलकुलेट करना है तो हम इस मॉडल का यूज कर सकते हैं। आप बोलेंगे व्हाट इज टर्मिनल वैल्यू, मैं समझाता हूं। इनफैक्ट एक एग्जांपल है, थोड़ी देर बाद आएगा, आपको समझ में आएगा। बेसिकली जब एक ऐसा शेयर एक ऐसे पड़ाव पे पहुंच जाता है जहां से उसकी ग्रोथ रेट कंसिस्टेंट हो जाती है, कांस्टेंट हो जाती है, तब गॉर्डन ग्रोथ मॉडल लागू हो जाता है। यानी अगर मैं आपको यह कहूं कि देयर इज अ कंपनी जो कि फिलहाल डिविडेंड दे रहा है दस रुपए का, बट अब यहां से अनलिमिटेड टाइम तक उसका ग्रोथ रेट फाइव परसेंट रहेगा। जैसे ही आप इस तरह की कोई भाषा सुन लो ना, आप समझ लेना कि यहां पे गॉर्डन ग्रोथ मॉडल अप्लाई होगा। नियम क्या है? एक सिंपल सा नियम है कि परपेचुइटी तक, ठीक है ना, परपेचुअल लाइफ तक growth rate should be constant. अगर एक कांस्टेंट ग्रोथ रेट देखने को मिल रही है तो गॉर्डन साहब का मॉडल अप्लाई होगा। ये मॉडल क्या कहता है? ये मॉडल कहता है कि अगर आप किसी भी शेयर की प्राइस कैलकुलेट करना चाहते हैं, all you need to do is to calculate D1 and then divide it by K minus G. जो लोग टाइम वैल्यू ऑफ मनी के बहुत बड़े फैंस हैं उनको मैं बता दूं, क्योंकि ये एक परपेचुइटी स्ट्रक्चर में है तो परपेचुइटी का जो फॉर्मूला होता है वो होता है A divided by I minus G. उसी के जैसा ये दिख रहा है। ए के जगह आ गया D1, आई के जगह आ गया के ई यानी कि कॉस्ट ऑफ इक्विटी, और जी ग्रोथ रेट पहले भी था आज भी है। तो ये प्रेजेंट वैल्यू ऑफ परपेचुइटी से इंस्पायर्ड वर्जन है ये फॉर्मूला, और ये फॉर्मूला यही कहता है कि अगर आपको एक परपेचुअल लाइफ तक कांस्टेंट ग्रोथ रेट देखने को मिल रही है तो ये फॉर्मूला अप्लाई करें, D1 ले इन द टॉप डिवाइड करें बाई के ई माइनस जी। यहाँ पे चैलेंज क्या पता है? चैलेंज ये है कि यहाँ पे हर एक आइटम कैलकुलेट करने के लिए काफी मेहनत करनी पड़ सकती है। जैसे कि हमें P0 पता करना है, तो मैं आपको पहले ही क्लैरिफाई कर दूं, ये P0 कोई आम P0 नहीं है, इट इज एक्स डिविडेंड. अब इसको लेकर के ना कई बच्चे चौकन्ने हो जाते हैं, बोलते हैं ये क्या है, एक्स क्या होगा, कम क्या होगा, समझा दो। तो मैं आपको बता दूं, ज्यादातर जो मॉडल्स होते हैं उनमें जो डिविडेंड कैलकुलेट, जो प्राइस कैलकुलेट होता है वो हमेशा एक्स डिविडेंड ही होता है। एक्स डिविडेंड का मतलब ये होता है कि डिविडेंड अनाउंस हो जाने के बाद, पे हो जाने के बाद शेयर प्राइस में एक रिफ्लेक्शन आता है, ठीक है, एक थोड़ा सा गिरावट आता है। वो गिरावट आने के बाद का जो प्राइस होगा हमें वो देखना है, ठीक है ना। सो डिविडेंड निकल चुका है और उसके बाद का जो प्राइस है वो हमें लेना है। तो इस मॉडल में जो P0 है वो एक्स डिविडेंड प्राइस ही होता है। कई बार सवाल में ना ये आपको फंसाते हैं, ये टर्म यूज करते हैं एक्स डिविडेंड, बच्चे खो जाते हैं, बोला अब क्या करें।
कुछ नहीं करना, आपको पी जीरो जो लेना वो एक्स Dividend ही होना चाहिए, ये एक्स Dividend ही है। इसके अलावा आपको डी वन कैलकुलेट करना है जो कि होता है एक्सपेक्टेड Dividend. सवाल में लिखा हुआ आएगा current dividend, just paid a dividend, paid a dividend, वो सब डी जीरो का विवरण है। अगर हम बात करें डी वन की तो D one is expected dividend and expected dividend का फॉर्मूला है या तो आप डी जीरो को वन प्लस जी से मल्टीप्लाई करें, डी जीरो को वन प्लस जी से मल्टीप्लाई करें, या फिर मैं ई जीरो को पे आउट रेशियो से मल्टीप्लाई करें। वैसे लेजेंड्स जानते हैं कि कई सवालों में E zero into pay out ratio into one plus G भी लगता है। तो तीन फॉर्मूले हैं इसके, मैंने यहां दो लिखे हैं लेकिन हकीकत में तीन फॉर्मूले हैं। पहला फॉर्मूला क्या है, D zero into one plus G. दूसरा फॉर्मूला क्या है, ई जीरो इंटू पे आउट। तीसरा क्या है, E zero into pay out into one plus G. कब कौन सी कंडीशन में क्या फॉर्मूला लगेगा ये आपको ऑलरेडी पता है, बात बाकी देखेंगे। इसकी प्रैक्टिस कराऊंगा, आप चिंता मत करो, पास्ट टर्म पेपर्स में नहीं है, मैं अलग से करवाऊंगा। आइए next step is cost of equity. Cost of equity की अगर मैं बात करूं तो ये होता है अपना, वैसे तो कॉस्ट ऑफ कैपिटल में पढ़ना है, पर ये होता है required rate of return by the equity share holders and इसके लिए फॉर्मूला है सीएपीएम वाला। सीएपीएम के फॉर्मूले में हम फॉर्मूले में यूज करते हैं risk free rate which is RF, we use RM minus RF and then we use beta. यहां पे आरएफ जो होता है वो होता है रिस्क फ्री रेट, आरएम होता है return on the market portfolio, वैसे आरएम माइनस आरएफ होता है मार्केट रिस्क प्रीमियम। प्लीज मेरे साथ एक बार दोहरा दो, कई बार सवाल में ये ना ये फंसाते हैं आपको, आरएम नहीं देते, आरएम माइनस आरएफ करके ही दे देते हैं। ये बोल देते हैं मार्केट रिस्क प्रीमियम इज इतना परसेंट, तो जैसे ये लोग मार्केट रिस्क प्रीमियम बोलेंगे तो समझ लेना it is not just RM, it is RM minus RF. वो आरएम और आरएफ दोनों को माइनस करके बता रहा है आपको, आप वही लीजिएगा। सो, बहुत चौकन्ने रहिएगा, अगर मार्केट रिस्क प्रीमियम सवाल में लिखा हुआ आए थोड़ा सा ख्याल रखिएगा, that is RM minus RF. इसके अलावा बीटा है। अब बीटा कैसे कैलकुलेट करते हैं उसका भी मैंने फॉर्मूला बताया है। उसके लिए आपको चाहिए covariance of the asset and the market and you need variance of the market. अब आप बोलेंगे ये तो हम अप्लाई नहीं कर पाएंगे भैया। अरे अप्लाई इतना तो हो ही जाएगा, कोवेरियंस और वेरिएंस आपको दिया हुआ है, इतना याद करके जाओ सिर्फ। कोवेरियंस होता है टॉप में, नीचे क्या होगा वेरिएंस। ऊपर जो कोवेरियंस होता है वो को, कोई भी चीज को कब होती है जब दो लोगों के बीच में हो। यहां दो कौन है, एक है हमारा एसेट, एक है हमारा मार्केट। तो मार्केट और एसेट के बीच का जो कोवेरियंस है वो है टॉप में, और नीचे होगा मार्केट का वेरिएंस। किसका वेरिएंस? मार्केट का वेरिएंस। अगर इससे भी ज्यादा खुल करके सवाल आ जाता है, जो कि आने के कोई संभावना नहीं है, बट मान लो वो आपको डेटा दे देता है और बोलता है कोवेरियंस भी निकालो, वेरिएंस भी निकालो, तो सच बता रहा हूं शॉर्ट नोट अटेम्प्ट करना, ठीक है, क्योंकि अगर आपको कोवेरियंस और वेरिएंस खुद ही से कैलकुलेट करना पड़ा तो हाय तौबा मच जाएगी, नहीं होगा, कुछ ना कुछ गलती जरूर करोगे। If you are still confident कर लेना, ऐसा मैं मजाक ही कर रहा हूं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है उ-, उस लेवल का कभी सवाल आ ही नहीं सकता।
मैक्स टू मैक्स ये आपके साथ क्या करेंगे, ये आपको दे देंगे बीटा और मतलब कोवेरियंस और वेरिएंस, और फिर बोलेंगे बीटा कैलकुलेट करके बताओ, बता देंगे। इसके अलावा ग्रोथ रेट है। ग्रोथ रेट कैलकुलेट करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका तो यह है कि आप बी और आर को आपस में मल्टीप्लाई कर दो। Here B is retention ratio and R is ROE. फिर से सुन लो, B is retention ratio and R is ROE. जिन जिनको याद नहीं है उनको याद दिला दूं, रिटेंशन रेशियो पे आउट रेशियो का भाई है। अगर पे आउट रेशियो 30% होगा तो रिटेंशन 70 होगा, अगर पे आउट 60 होगा तो रिटेंशन 40 होगा। ये दोनों भाई हैं, एक बता देगा दूसरे की वैल्यू क्या है। इसके अलावा आर वही आर है जिस आर की हम लोग जिक्र कर रहे थे वॉल्टर मॉडल में। R is return on investment, return on asset, return on equity, IRR, जिस भी नाम से आए दैट इज आर. तो यहां पे क्या करना है, हमें रिटेंशन रेशियो और आर को आपस में मल्टीप्लाई करना है, इससे ग्रोथ की रेट निकल जाएगी। वैसे तो क्लास में हमने इसके ऊपर एक डेडिकेटेड एग्जांपल डेवलप किया था, मैंने आपको बताया था कि आप एक बिजनेस कर रहे हो और वो बिजनेस में आपको प्रॉफिट खूब हो रहा है लेकिन ग्रोथ नहीं हो रहा, और आपको फिर मैंने वो एग्जांपल में बताया था कि आप सारा पैसा अपने पापा को जो दे दे रहे हो उसकी वजह से ग्रोथ नहीं हो रही, एंड बाद में हमने ग्रोथ करके भी देखी थी। याद आ रहा है क्लास एग्जाम्पल? हाँ, वो एग्जाम के लिए रेलिवेंट नहीं है लेकिन वो ग्रोथ अच्छे से समझाता है कि ग्रोथ के ये दोनों रीजंस क्यों हैं। पहला रीजन है रिटेंशन, दूसरा रीजन है आरओई। तो इससे आएगी ग्रोथ। एंड इसके अलावा ग्रोथ का और एक फॉर्मूला है जिसमें आपको डीएन लेना है, यानी ये डीएन कितना भी हो सकता है। आमतौर पे ना इस तरह के सवालों में 10 साल का डेटा आता है, ठीक है, याद आ रहा होगा, थोड़ा थोड़ा याद आ रहा होगा। 10 साल का डेटा आता है, आपको फर्स्ट ईयर और लास्ट ईयर का Dividend लेना पड़ता है और उन दोनों के बीच में जितने भी नंबर ऑफ ईयर्स का गैप है उसको पावर में वन बाई एन करना पड़ता है, ठीक है। तो अब वन बाई एन करते वक्त हो सकता है कभी-कभी आपको यहाँ पे डर्टी पावर का यूज करना पड़े, तो वो डर्टी पावर कैसे करेंगे, क्या करेंगे, प्रैक्टिस के दौरान क्लियर हो जाएगा। ये है D N by D zero and power में one by N minus one, इससे आ जाएगा ग्रोथ रेट, ठीक है। ये मैंने सारी चीजें बता दी आपको, कभी किसी सवाल में कैसे बनता है, किसी सवाल में कैसे बनता है, सारे पैतरे यहाँ लिखे हुए हैं क्योंकि मुझे पता है इन नोट्स को ना आप प्रिजर्व करके रखोगे, आप अपने पास रखोगे, अपने डिवाइसेस में रखोगे, दोस्तों के साथ शेयर करोगे, क्योंकि 20 पन्ने में, अगर 20 छोड़ो 7 पन्ने शुरुआत के जो नोट्स हैं उसमें मैंने Working Capital करवा दिया, उसमें Leverage और Dividend करवा दिया, तो 7 पन्ने में सारे नोट्स हैं, और क्या चाहिए भाई, है ना। तो ये चीज याद रखिएगा, सारी चीजें यहाँ पे ऑलरेडी एब्जॉर्ब्ड है, थोड़ा बहुत एप्लीकेशन आपको आना चाहिए। अब आगे आते हैं एमएम मॉडल में। एमएम मॉडल मस्त मॉडल है। एमएम मॉडल वैसे Dividend इररिलेवेंस मॉडल है, यानी ये ठोक बजा के क्या कहते हैं पता है, ये कहते हैं कि Dividend का कोई लेना देना ही नहीं है कंपनी की वैल्यूएशन से। कंपनी Dividend दे तो भी अच्छी बात, नहीं दे तो भी अच्छी बात, कंपनी की वैल्यू पे कोई फर्क नहीं पड़ता।
ऑन द फैक्ट कि कंपनी Dividend दे रही है कि नहीं दे रही है। अब इन्होंने अपनी बात को प्रूव करने के लिए दो तरह से वैल्यूएशन कैलकुलेट करके भी दिखाया है। इन्होंने पार्ट ए में क्या किया पता है? पार्ट ए में कंपनी की वैल्यूएशन करी जब कंपनी Dividend दे रही है। जब कंपनी Dividend देगी तो तीन स्टेप्स में उसकी वैल्यू निकाली जा सकती है। जब कंपनी Dividend नहीं देगी उसको हम पार्ट बी में कवर कर रहे हैं और उसको भी तीन स्टेप्स में हमें सॉल्व करना है। लास्ट में दोनों का वैल्यू सेम आ जाएगा एंड क्योंकि दोनों का वैल्यू सेम आ जाएगा तो हम भी ये बात मान जाएंगे कि यहाँ Dividend देने नहीं देने का कोई फर्क नहीं पड़ा क्योंकि कंपनी का वैल्यू तो उतना ही है। अब ये आएगा कैसे? तीन स्टेप्स क्या है, तीनों, तीनों स्टेप्स दोनों में कॉमन है, ठीक है। जैसे पहला स्टेप है, पहला स्टेप है P1 कैलकुलेट करना। P1 कैलकुलेट करने के लिए फॉर्मूला है P0 into one plus K E minus D one. अब वैसे इसको हमने क्लास में जब पढ़ा था तो पढ़ा था as P0 is equal to P one plus D one divided by one plus K E. ये याद आ रहा होगा कुछ कुछ लोगों को, करेक्ट। इसी फॉर्मूले को अगर हम थोड़ा सा छेड़ दें तो P1 का फॉर्मूला बन जाता है and P1 is equal to P0 into one plus K E minus D one. इस तरह से आपका P1 कैलकुलेट हो जाएगा और P1 कैलकुलेट करने के लिए ये वाला फॉर्मूला आप बिंदास लगाइएगा। अब यहाँ P1 है क्या? P1 है हमारा एक्सपेक्टेड शेयर प्राइस एक साल बाद, यानी आज हम बैठे हैं T is equal to zero पे, हम ये जानना चाह रहे हैं कि एक साल बाद हमारे शेयर की कीमत क्या होगी। So we are required to find out P1। P1 calculate करने के लिए यूज कर रहे हैं P0। P0 is आज का प्राइस, ठीक है। अच्छा कहां गया, ये रहा। P0 इज आज का price, current market price, and इसके अलावा D1 है एक साल बाद आने वाला Dividend, एक्सपेक्टेड Dividend है D1, ये हम पहले से जानते हैं, and K is cost of equity. तो सारे कंपोनेंट्स हमें पता है, बस उनको यूज कैसे करना है उसके लिए फॉर्मूला याद रखिएगा। P1 is equal to P0 into one plus K E minus D one, इतना सा कीजिएगा हो जाएगा। मैं ऐसे ही आपकी जानकारी के लिए बस बता देना चाहता हूं कि Dividend क्यों माइनस कर रहे हैं इसमें से, क्योंकि हमें जो प्राइस चाहिए वो एक्स Dividend चाहिए। लॉजिक है छोटा सा, याद रखिए। मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही बोला था प्राइस हमेशा एक्स Dividend लेते हैं, तो ये D1 क्यों माइनस कर रहे हैं, क्योंकि हमें एक्स Dividend प्राइस चाहिए, कब का, एक साल बाद का, ठीक है। स्टेप टू हमको ये कहता है कि हमको एन कैलकुलेट करना है। N is number of shares. Number of shares to be issued क्यों है? क्योंकि देखो एक साल जब बीतेगा तो कंपनी की कुछ ना कुछ इन्वेस्टमेंट रिक्वायरमेंट आएगी, यानी कंपनी को कोई प्रोजेक्ट या फिर कोई एक्सपेंशन के लिए पैसे की दरकार पड़ेगी। अब वो पैसा आएगा कहां से? वो पैसा लाने के लिए कंपनी नए शेयर्स इशू करेगी। कितने, वो पता करना है स्टेप टू में। स्टेप टू ये कहता है कि आप ये देखो कि कंपनी की इन्वेस्टमेंट रिक्वायरमेंट कितनी है, कंपनी को कितना इन्वेस्टमेंट के लिए पैसा चाहिए। फिर आप ये देखो कि कंपनी कितना कमाती है वर्सेस कितना Dividend देती है। जो इन दोनों का गैप होगा वो तो कंपनी के पास है ही, यानी E minus D is basically retained earnings, ये कंपनी के पास पहले से है। तो कंपनी को सपोजिटली चाहिए सौ करोड़, कंपनी ने कमाई करी पचास करोड़ की, Dividend दे दिए बीस करोड़ के, तो सौ करोड़ की लागत है, हंड्रेड करोड़ रिक्वायर्ड है, कंपनी ने कमाए 50 करोड़, 20 करोड़ का Dividend दे दिया, यानी ये कहना गलत नहीं होगा कि कंपनी के पास पहले से 30 करोड़ तो है, बाद बाकी 70 करोड़ रुपीस उसको चाहिए और वो चीज करने के लिए वो शेयर्स इशू करेगा। शेयर जब इशू करेगा अगले साल तो किस भाव पे इशू होगा? P1 पे। इसीलिए डिवाइड किया हमने P1 से और हमारा नंबर ऑफ शेयर्स आ जाएगा। यानी हम ये देखेंगे कि हमें 70 करोड़ रुपए जो चाहिए एक साल बाद, वो अचीव करने के लिए कितने नंबर ऑफ शेयर्स इशू करने पड़ेंगे, and that will be calculated by using this formula which is I minus E minus D, E minus D bracket के अंदर है, and then divided by P1। And finally हमें यहाँ पे V0 कैलकुलेट करना है। V0 कैलकुलेट करने के लिए फॉर्मूला होगा M plus N into P1 plus E minus I divided by 1 plus K to the power 1। Formula याद रखिएगा, M plus N into P1 जब करेंगे तो इससे आएगा expected market capitalization of the company after a year. इसमें जो भी आपकी अर्निंग होगी वो ऐड कीजिएगा और जो आपने इन्वेस्ट किया होगा वो माइनस कीजिएगा, एंड इसको डिवाइड करेंगे बाय 1 प्लस के ई। 1 प्लस के ई से डिवाइड इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ऊपर जो आ रहा है वो आ रहा है V1, V1 आज का वैल्यू नहीं आ रहा है, एक साल बाद की वैल्यू आ रहा है, इसीलिए उसको डिस्काउंट करेंगे ताकि आज का वैल्यू आए। सो देखा जाए तो आप ये V0 जो कैलकुलेट कर रहे हैं इसके लिए आप V1 को डिवाइड कर रहे हैं बाई 1 प्लस के ई। तो जैसे ही आप ये काम करोगे you will get V0। ये छोटा सा लॉजिक है, क्लास में बहुत अच्छे से डिस्कस किया था, अभी सोचा आपको वापस रिवाइज करा दूं। अब यही सेम चीज वापस और एक बार करनी पड़ेगी, ये तीन स्टेप्स जो है सेम फॉलो करने पड़ेंगे, बट अब की बार कंपनी Dividend नहीं दे रही है। कंपनी जब Dividend नहीं देगी तो कुछ नहीं करना, जहां जहां डी लिखा है वो जीरो हो जाएगा। जैसे पहले फॉर्मूले पे आते हैं, पहला फॉर्मूला हमने पढ़ा था P zero into one plus K E to the power one minus D one भी पढ़ा था, पढ़ा था ना? अरे पढ़ा था थोड़ी देर, अभी दो मिनट पहले पढ़ा, पढ़ा था माइनस डी वन। अब वो माइनस डी वन कहां गया? गया, क्योंकि कंपनी Dividend दे ही नहीं रही ना। जब कंपनी Dividend दे ही नहीं रही तो डी की वैल्यू हो जाएगी जीरो। जब जीरो ही होना है तो लिखना क्यों है? And that is why the formula here will become P0 into 1 plus Ke, nothing to be deducted here because the company is not paying any dividend. Next we are going to calculate what? Next we are going to calculate number of shares to be issued, यानी कि N. The best part is यहाँ पे भी Dividend नहीं है. So here what we are going to do, only I minus E, यानी कंपनी को कितने पैसे की दरकार है वर्सेस कंपनी के पास कितने पैसे हैं। अपने एग्जाम्पल के हिसाब से 100 करोड़ रुपए कंपनी को चाहिए थे और कंपनी की कमाई है 50 करोड़। कंपनी क्योंकि कोई Dividend नहीं दे रही है तो कंपनी ने जो कमाया होगा वो जाहिर सी बात है इनके पास है, तो जब है तो चाहिए नहीं एक्स्ट्रा, आपको एक्स्ट्रा सिर्फ 50 करोड़ रुपीस चाहिए और वो 50 करोड़ के लिए आपको कितने नंबर ऑफ शेयर्स इशू करने पड़ेंगे वो पता करने के लिए डिवाइड कीजिए by P1। So the formula will be I minus E divided by P1, इससे आ जाएगा आपका new number of shares to be issued.
And finally step 3 एकदम डिट्टो सेम है, जो आपने ऊपर किया वही सेम करना है। You have to calculate V one first and then you will have to divide by 1 plus K E to get V zero. अब ये करने के लिए वही सेम चीज, M plus N into P one plus earnings minus investment, इससे आया वी वन, इसको डिवाइड करेंगे by 1 plus K to the power 1 से and we will get our V zero. बोलो जी, क्या ये बात समझ में आ रही है आपको? V zero is equal to market value of the company, एकदम सही जवाब दिया जय ने। ओके, आ, कल्पना पूछे सर हमने, आ, आपके मैट के सारे सवाल बना लिए, कॉस्ट ऑफ कैपिटल के चैप्टर के पीछे टर्म वाले क्वेश्चंस नहीं बन रहे हैं। ठीक है, देखेंगे अभी जब सवाल आएंगे तो और देख लेंगे उसको, कोई बात नहीं। आ, कल की बोल रही है सर लेट चल रही हूँ लेकिन 1.5 पे देख रही हूँ। चलो ठीक है, पहुंचो पहुंचो फटाफट पहुंचो लाइव तक। परफेक्ट, चलो ब-, बढ़िया। देखो एमएम मॉडल जो है उसमें एक बार Dividend के साथ एक बार Dividend के परे आपको वैल्यूएशन करके देखनी है और वैल्यूएशन करके हमें ये प्रूव करना है कि भाई दोनों का जो मार्केट वैल्यू है वो आ रहा है सेम। अच्छा, एमएम मॉडल के बारे में मैंने क्लास में भी बोला था, अभी फिर से कह रहा हूं, कोई इसमें दूसरी वैरायटी बनती ही नहीं है। आपने एमएम मॉडल का एक सवाल उठाना है, प्रैक्टिस करना है और बंद करना है, दैट्स इट। एक फुल फ्लेजेड सवाल ले लेना, अपनी मैट में भी 2-3 सवाल हैं, ठीक है, कोई एक सवाल अच्छे से पूरे तरह से कंप्लीट कर लेना। अच्छा, इसमें ज्यादातर ना वैल्यूएशन भी 10 लाख या 20 लाख आता है लास्ट में। अब अगेन एक्सपीरियंस से क्या पा रहा हूं कि ये 10 या 20 लाख लास्ट में रिजल्ट आता है, दोनों ही केस में आपको बस वो चेक करना आपका आंसर मैच हो रहा है क्या। अगर आपका आंसर मैच हो रहा है तो समझ लेना एग्जाम में आया तो पक्का बन जाएगा आपसे, इतना कॉन्फिडेंस खुद पे रखिएगा, ठीक है, परफेक्ट। बात बाकी मैं देख पा रहा हूं ज्यादातर ना Leverage के ही सवाल भरे पड़े हैं अभी, तो हम Leverage पे जब जाएंगे तो और सवाल बना पाएंगे। अभी for the time being there are not many questions on Dividend, ठीक है, आएंगे उस पर भी। परफेक्ट, आगे बढ़ते हैं, मल्टी स्टेज डिविडेंड्स के बारे में बात करते हैं। Now this is very very important. मुझे ऐसा लगता है कि अगर एग्जाम को थोड़ा सा भी टफ बनाना हो तो इसका ही सवाल दे देना चाहिए एग्जाम में। भैया यहाँ क्या होता है, यहाँ कुछ नहीं होता, सवाल ऐसे स्ट्रक्चर्ड रहता है कि मान लो एक कंपनी है जिसके आज का Dividend आपको दे दिया जाएगा which is D zero. Company आने वाले कुछ समय तक एक पर्टिकुलर रेट पे ग्रो करेगी और उसके बाद एक पर्टिकुलर रेट पे ग्रो करेगी। तो इससे इधर की जो ग्रोथ रेट है ना वो दो अलग-अलग स्टेजेस में डिफाइंड रहेगी और आपको इस सवाल को पूरी तरह बनाना होगा। ये सवाल बहुत बढ़िया है and in fact final level पे भी इसका क्वेश्चन आता है। ये बनेगा कैसे भैया? बहुत आसान है।
इस केस में आपको P0 निकालने के लिए दो तरीके से कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। आपको डिविडेंड्स की अलग से यहां पे पीवी करनी पड़ेगी और एक टर्मिनल कैश फ्लो निकालना पड़ेगा जिसकी भी पीवी करनी पड़ेगी। कैसे, मैं सब समझा रहा हूं, थोड़ा सा इंतजार करो। एक एग्जांपल लिया आपके लिए। मान लो कंपनी का करंट डिविडेंड है दस रुपए का, यानी आज का डिविडेंड है टेन रुपीज। डी जीरो ऑलरेडी बीत चुका है तो इस पे आपका कोई कंट्रोल नहीं है, पर इसकी मदद से हम D one, D two, D three सब कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। तो डी जीरो ऐसे तो कोई काम का नहीं है, पर इससे D one, D two, D three सब निकलेगा। कैसे? ग्रोथ रेट दिया हुआ है, बोला है for the next three years the growth rate is going to be ten percent. So for example the company just paid a dividend of 10 rupees now. So in the next year, the company is going to pay a dividend of 11 rupees. And after that, it will again grow at 10%. It will give you 12.1 rupees. And उसके बाद शायद 1.331 आएगा। ये कैसे पता चल रहा है भैया? क्योंकि ग्रोथ रेट 10% अप्लाई करते जा रहा हूं मैं। 10 पे 10% जोड़ा हो गया 11, 11 पे 10% जोड़ा हो गया 12.1, 12.1 में 10% जोड़ा हो गया 1.331। क्लियर? तो ये अगले तीन टर्म्स का डिविडेंड हमें पता चल गया। लेकिन फिर बोलता है कि एक लॉन्ग टर्म ग्रोथ रेट रहेगा 5% का। Now this is where Gordon's growth model will kick in. आपको मैंने थोड़ी देर पहले समझाया था कि गॉर्डन साहब कहां आ जाते हैं। गॉर्डन साहब वहां आ जाते हैं जैसे ही आपको यह पता चल जाए अच्छा यहां से कांस्टेंट ग्रोथ रेट हो रहा है क्या। जैसे ही कांस्टेंट ग्रोथ रेट शुरू होगा समझ लेना वहीं पे गॉर्डन साहब बोलेंगे मैं टर्मिनल कैश फ्लो कैलकुलेट करूंगा। कैसे, उसके ऊपर बात करते हैं। सबसे पहले गॉर्डन साहब के फॉर्मूले को याद करते हैं। गॉर्डन साहब का फॉर्मूला कहता है P zero is equal to D one divided by K E minus G. ये इनका फॉर्मूला है। तो गॉर्डन साहब ये कहते हैं कि भाई जब मैं ये फॉर्मूला दे सकता हूं तो इसी जीरो को मैं थ्री और इस वन को मैं फोर भी तो लिख सकता हूं। हमने पूछा भाई बताओ ढंग से, तो उन्होंने बोला अरे बता रहा हूं, अगर मैं पी थ्री कैलकुलेट करना चाहूं तो इसके लिए मैं डी फोर ले सकता हूं और उसको डिवाइड बाई के माइनस जी कर सकता हूं। हालांकि हम इस शेयर को सिर्फ तीन साल तक ही रखेंगे, ये बात सही है, लेकिन फिर भी चौथे साल का डिविडेंड कैलकुलेट करेंगे ताकि उसकी मदद से पी थ्री निकल जाए। भैया आप एग्जैक्टली क्या कह रहे हैं, नंबर्स के साथ समझाएंगे, वही समझाने जा रहा हूं, देखो ध्यान से। अपना ईयर जीरो है, यहां पे डिविडेंड वैसे दस रुपए पर मैंने लिखा नहीं क्योंकि लिख देता तो आप कंफ्यूज हो जाते, तो लो जी अभी हटा दिया यहां से। अब क्योंकि कंपनी ने ऑलरेडी दस रुपए का डिविडेंड दिया था और कंपनी का ग्रोथ रेट दस परसेंट चल रहा है पहले साल, तो यहां पे अगला डिविडेंड ग्यारह रुपए करका निकल करके आ रहा है। उसके अगला डिविडेंड ट्वेल्व पॉइंट वन आ रहा है। कैसे आ रहा है? आप इलेवन में प्लस टेन परसेंट करके देख लो, if you wish you can do that.
12.1 बढ़ करके हो गया 1.331। ये भी कैसे आया? वही 12.1 लीजिए और उसमें 10% जोड़ दीजिए। पर अब रुक जाओ, एक मिनट रुक जाओ भाई, रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ। आपने ये गेम ऑलरेडी कितनी बार खेल लिया? 3 बार, ठीक है। 10 से 11, 11 से 12.1 और 12.1 से 1.331 हो गया 3 साल पूरा। अब ग्रोथ रेट 10% नहीं है। इनफैक्ट अब यहां से इनफाइनाइट टाइम तक आपकी ग्रोथ रेट है 5% की। हमें इनफाइनाइट तक नहीं जाना, हमें परपेचुअल लाइफ नहीं देखनी, हमें बस ये देखना है चौथे साल में क्या होगा। हालांकि मैं फिर क्लैरिफाई कर दूं, हम अपने शेयर को तीसरे साल में ही बेच देंगे, लेकिन फिर भी चौथे का पता क्यों कर रहे हैं? ताकि उससे हम पी थ्री निकाल पाए। तो ईयर 4 में हमारा Dividend कैसे पता चलेगा? सिंपल है, ईयर 3 का पता है ना, उस पे सिर्फ 5% जोड़ना, not 10%, only 5%, because your constant growth rate is 5%। अच्छा भैया ये 2% होता तो, तो 2 ही जोड़ते हैं, भैया 3 होता तो 3, 5 होता तो 5। अच्छा ठीक है, ठीक है भैया, we get the drill, जो परसेंटेज होगा वही जोड़ना है इसमें। ट्रू that, एकदम सही है। तो 1.331 पे मैंने फर्दर 5% जोड़ा और रिजल्ट आ रहा है 1.398 सब्जेक्ट टू राउंडिंग ऑफ। तो ये आ रहा है 1.398 for D four. D four is equal to 1.398। मैं आपको फिर बता देना चाहता हूं कि हम जब डिविडेंड्स का प्रेजेंट वैल्यू करेंगे तो हम डी वन का करेंगे, डी टू का करेंगे, डी थ्री का करेंगे, पर डी फोर का नहीं करेंगे। तो फिर भैया कैलकुलेट क्यों किए हैं? ताकि हम डी फोर की मदद से पी थ्री निकाल पाए। ये पी थ्री जो है इसी को हम कहते हैं टर्मिनल कैश फ्लो, यानी आपका टर्म कंप्लीट होने के बाद जो भी पैसे आपको मिलेंगे ये वो है। शेयर बेचोगे ना लास्ट में, वही पैसे मिलेंगे। तो भैया ये कैलकुलेट कैसे होगा मैं बताता हूं। यहां देखो, हमको एक एक करके डिविडेंड्स और टर्मिनल कैश फ्लो की पीवी करनी है। तो डिविडेंड्स हमको मिल रहे हैं डी वन में, तो डी वन यानी फर्स्ट ईयर के एंड पे अगर है तो उसका पीवी करने के लिए हम करेंगे 1 plus K to the power 1। ऐसे ही डी टू आएगा, उसको डिवाइड करेंगे बाई 1 plus K to the power 2 से। फिर डी थ्री आएगा, उसको डिवाइड करेंगे बाई 1 plus K to the power 3 से। और रुक जाओ, पी थ्री भी आएगा टर्मिनल कैश फ्लो, उसको डिवाइड करेंगे 1 plus K to the power 3 से। भैया इसको 3 से क्यों किया? अरे वो थर्ड ईयर के एंड पे आ रहा है ना, कौन से ईयर के एंड पे आ रहा है वही डिटरमाइन करेगा कि पावर क्या होगा। अगर फर्स्ट ईयर के एंड पे आ रहा है तो पावर 1 होगा, सेकंड ईयर के एंड पे आ रहा है तो पावर 2 होगा, और थर्ड ईयर के एंड पे अगर कुछ भी आ रहा है, भले वो डी थ्री हो या पी थ्री हो, तो उसका पावर 3 होगा।
अब हमने यहां सबसे पहले P3 निकाल लिया। P3 निकालने के लिए मैंने फॉर्मूला अप्लाई किया D4 divided by K minus G. In this question I had given 10% as our cost of equity. यहां देखो ऊपर दिया हुआ था मेरा cost of equity was given to be 10%। तो क्योंकि कॉस्ट ऑफ इक्विटी 10% है तो हमने अपने P3 को निकाला by D4 divided by K minus G. D4 था 1.398, K was 0.10, growth rate was 0.05। ये कांस्टेंट वाला लेना होता है। जैसे हमने किया रिजल्ट आया 27.96। फिर क्या था, बस पीवी करना था और पीवी करके रिजल्ट आ गया। तो पहले Dividend को डिवाइड किया 1.10 टू द पावर 1 से, दूसरे को 2 से, तीसरे को 3 से, और आखिर में जो टर्मिनल कैश फ्लो आ रहा है उसको भी 3 से किया। कई बच्चे इसको 4 से कर देते हैं, खबरदार प्लीज इतना तो मान लेना मेरा बात, ऐसा नहीं होता है कि 3 के बाद 4 ही आएगा, 3 के बाद वापस 3 भी आ सकता है, ठीक है ना, इसका ख्याल रखिएगा, दोनों में पावर 3 ही होगा। एंड फाइनली रिजल्ट आया, बहुत ही शुभ आंकड़ा आया, 51 रुपीज एग्जैक्ट डॉट आ रहा है। And yes this is the correct answer, 51 rupees यहाँ पे अपना इंट्रिंसिक वैल्यू या फिर मैं, अ, current market price of the company बोला जा सकता है। बोलो जी, बोलो जी, क्लियर? अच्छा 13.31 आ रहा है क्या सेकंड वाला? मैंने 331 लिख रखा है, मैं भी देख लेता हूँ। 12.1 प्लस 10%, हाँ तो लिखा डबल थ्री वन होगा, it should be one point three, thirteen point three one plus five percent. हाँ ठीक है, मेरा ठीक है, थोड़ा सा डिफरेंट आ रहा है। अच्छा लिखने में थोड़ी गड़बड़ हुई है, ये वाला भी फिर 398 नहीं आ रहा है, ये आ रहा है, ये तो 398 ही आ रहा है, तब यही लिखने में बस गलती हुआ है। ये 1.331 नहीं होगा, ये होगा 13.31, 13.31। मैंने 1.331 लिख दिया, ये 13.31 होगा, ठीक है, परफेक्ट है। तो ये भी फिर 13.98 होगा। ओ हो हो हो, तब तो बड़ी बड़ी गड़बड़ हो गई फिर। रुक जाओ एक मिनट, थोड़ा सा ना एक डेसिमल में गड़बड़ होने से फिर सब गड़बड़ हो गया। हम्म, ये 279.6 आएगा। बच्चा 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 थोड़ा सा गलती हुआ है। 210 प्लस 30, ये आ रहा है 240। आप लोगों को मेरी खुशी पसंद नहीं आई, इतना बढ़िया आंकड़ा आ रहा था, गलती से ही सही आ रहा था, 51 good number, now you are getting 240, sounds like 420। Anyways जो भी गड़बड़ है वो तो देखो पॉइंट आउट करनी भी चाहिए, एंड आई एम थैंकफुल। ये गलती किसने बताया? ये गलती बताया ईशा ने, ईशा ने बोला और ऋतिक ने बोला भैया गलत आ रहा है ये नंबर। और भी बच्चे बोल रहे थे, मैं उनके नाम अगर नहीं ले पा रहा हूँ कोई बात नहीं। ओके परफेक्ट, चलो जी, ये करेक्ट आंसर 240 होगा, थोड़ा सा गलत है इधर में किया हुआ, वो एक डेसिमल में गलती होने की वजह से पूरा नंबर्स बदल गया। नोट्स बनाते वक्त अक्सर हम लोग गलती कर ही देते हैं कुछ ना कुछ। एनीवेज आगे बढ़ते हैं। Next up is Graham and Dodd model, very simple model. अगर ये एग्जाम में आया ना तो पहले उठ करके नाच लेना, क्यों भैया, बहुत ज्यादा आसान है। यहाँ पे प्राइस निकालना आपको, प्राइस निकालने के लिए फॉर्मूला है मल्टीपल दिया हुआ रहेगा into D plus E by three. ये डी होता है डीपीएस, ई होता है ईपीएस, बस डी लेना, ई से ई को डिवाइड बाई 3 करना और बाद बाकी अपने आप सॉल्व हो जाएगा। सवाल में ज्यादा से ज्यादा ये आपके साथ क्या खेल सकते हैं पता है, ये एम गायब कर सकते हैं, बाकी सब देंगे, या फिर डी गायब कर सकते हैं, बाकी सब देंगे, ई गायब कर सकते हैं, बाकी सब देंगे। भैया समझ में आ गया, प्लग एंड प्ले खेलना है, सारे इनपुट्स में से एक गायब रहेगा, बाकी सब हमें दिया हुआ रहेगा और हमें ये फॉर्मूला लगा करके उसको सॉल्व करना होगा। एकदम सही है, पर इसमें भी आप गलत करोगे। अरे मुझे मालूम आप गलत करोगे, क्योंकि इसको ना एग्जाम में आपको ख्याल ही नहीं आएगा यार डिवाइड किसके नीचे था। आधे बच्चे D divide by three plus E करके आने वाले हैं, जबकि है क्या D plus E divided by three. इसको याद कैसे रखें, तो भाई इसको याद ऐसे रखेंगे कि ज्यादा वेटेज किसका होगा, Dividend का वेटेज ज्यादा होगा। अरे भाई जब आप ई को डिवाइड बाई 3 कर रहे हो तो टेक्निकली उसकी वेटेज तो एक तिहाई हो गई ना, तो एक तिहाई वेटेज अगर करनी है तो अर्निंग्स की कीजिएगा, क्योंकि ये चैप्टर कौन सा है, Dividend है, इसलिए डिवाइड ई के नीचे होगा, डी के नीचे नहीं। तो जो बच्चे इस फॉर्मूले को उल्टा लिख के आने वाले थे, शायद ये वाली बात उनको याद आएगी एग्जाम में, और वो D plus E divide by three करेंगे, ना कि D divided by three plus E. ठीक है, प्लीज। और, और कुछ तो भाई लेजेंड्स होने वाले हैं, वो तो सीधा करके आएंगे D plus E divide by three. आपके लिए कुछ कोई, कोई फायदा नहीं है, आपको जो करना कर लीजिएगा। ये तो करके आने वाले भाई लेजेंड्स ही होने वाले हैं, प्लीज मत करना। वैसे तो मैं यही कहूंगा प्लीज मत करना, पर फिर भी इच्छा हो तो ठीक है। एनीवेज यहाँ पे डी क्या है, डी है डीपीएस, ई है ईपीएस, और बाद बाकी प्राइस क्या है, current market price, that's it, nothing else. इसके अलावा एक इंटरेस्टिंग मेथड मैंने देखा है, वो है रेजिडुअल इनकम मेथड। भैया एटा की कुछ नहीं, बहुत सिंपल मेथड है, ठीक है। रेजिडुअल इनकम मेथड, हालांकि इस पे कोई खास सवाल हमने किए नहीं है, और ये आता भी ना बहुत पहले था, ठीक है, जब 2012 का सिलेबस चलता था उस समय इसके सवाल आते थे, ठीक है। सो ऑब्वियसली स्कैनर्स वगैरह देखोगे तो इसके सवाल आपको मिल जाएंगे। सवाल महा इजी, क्या है इस सवाल में, मैं सीधा सीधा बताता हूं। रेजिडुअल इनकम मेथड ये कहता है कि पहले खुद की जरूरतें पूरी करो फिर बांटो। Now this is typically how we actually live. आप खुद सोचो जरा, ठीक है, आपको पॉकेट मिलती है, पॉकेट मनी मिलती है 500 रुपए महीने। अब कई बच्चे चैट में लिखेंगे हमको 500 भी नहीं मिलते, वो एक अलग बात है, लेकिन मान लो आपको पॉकेट मनी मिलती है 500 रुपए की।
आपका दोस्त आपको बोल रहा है भाई थोड़े पैसे उधार दे दे, पहला तो फाइनेंसिंग डिसीजन यही होना चाहिए कि मत ही देना, ठीक है। मैं पर्सनल फाइनेंस आपको सिखा रहा हूं, दोस्त को उधार नहीं देते, ठीक है। या तो पैसा वापस नहीं आता तो दोस्त वापस नहीं आता, तो प्लीज दोस्तों को उधार देना बंद करें। बट एनीवेज, अगर आपको फिर भी देना पड़ जाए तो पहले खुद की जरूरतें पूरी कर लेना। पता चला उसने मांगा भाई 400 मेरे को दे दे, आपने 400 दे दिया, अब आपका गुजारा ही नहीं हो रहा है। तो पहले ये तय कीजिए कि आपकी जरूरतें क्या है, जो बच जाए आपके पास, जो रेजिडुअल रह जाए उसी को बांटिए ना। ये मेथड भी यही कहता है। ये मेथड कहता है कि शेयर होल्डर्स आपके दोस्त हैं, वो तो Dividend मांगेंगे ही, उनका कर्म ही यही है, लेकिन आप पहले ये देखिए कि आपकी कंपनी की जरूरतें क्या है। कंपनी ने साल भर में कुछ पैसे जोड़े हैं, सही बात है, पर कंपनी की कुछ कैपिटल एक्सपेंडिचर रिक्वायरमेंट्स हैं। हर कंपनी को खुद को सस्टेन करने के लिए कैपिटल इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है। जैसे आए दिन हम लोग माइक्स, लाइट्स एंड बाकी सारी चीजें खरीदते रहते हैं, इक्विपमेंट्स। क्यों? क्योंकि आए दिन कुछ ना कुछ तो खराब होता ही रहता है इसमें से, तो हम लोग को कभी ना कभी कुछ ना कुछ कैपिटल एक्सपेंडिचर करना ही पड़ेगा। तो ये कैपिटल एक्सपेंडिचर के लिए कम से कम आपको कहीं जाना नहीं पड़े, आप अपनी कमाई में से ही निकालो इसको, फिर जो बच जाए उसको Dividend के तौर पे बांटो। अब ये मेथड बहुत सिंपल है। ये मेथड यही कहता है कि कितना Dividend बांटना है ये डिपेंड करता है कि आपका नेट प्रॉफिट क्या है और उसमें से कितना रुपया आपको केपेक्स के लिए चाहिए। केपेक्स का फुल फॉर्म हो गया कैपिटल एक्सपेंडिचर। तो ये आप देखेंगे नेट प्रॉफिट में से केपेक्स माइनस करके और उसी से आपको पता चल जाएगा कि आपको कितना Dividend देना है। अब रही बात डीपीएस कैलकुलेट करने की, तो वो बहुत आसान है। अगर आपको Dividend का टोटल अमाउंट पता है तो नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड कर दो ना, you will get your maximum DPS as well. So maximum DPS is going to be NP minus capex divided by number of equity shares. अब ये भी याद रखना, अगर किसी भी कंपनी ने मैक्सिमम डीपीएस से ज्यादा ईपीएस दे दिया, मतलब मान लो अपना मैक्सिमम डीपीएस का वैल्यू आ रहा है फाइव, फाइव रुपीज पर शेयर, पर कंपनी ने अनाउंस कर दिया नहीं हम तो दस रुपए करके देंगे, तो दो, ऐसे में क्या होगा, कंपनी को एक्सटर्नल फाइनेंस की दरकार पड़ेगी, यानी कंपनी के पास पैसे की कमी आ जाएगी, कंपनी को कोई लोन वोन लेना पड़ेगा ताकि वो Dividend दे पाए। अब लोन लेके कौन Dividend देता है, आपके माइंड में यही आ रहा होगा। तो ऐसी कंपनियां रही हैं इन the past जो लोन लेके Dividend देती थी, सोचो जरा, ठीक है। बट यहाँ पे समझ लो भाई एक्सटर्नल फाइनेंस की जरूरत पड़ेगी। सवाल में ये कई बार यही पूछते हैं, बताओ कितने पैसे बाहर से अरेंज करने पड़ेंगे, क्योंकि हम तो जिद्दी, हमें तो Dividend देना है। तो ठीक है, कैलकुलेट करके बताया जा सकता है। एक लिंटनर्स मॉडल है और ये बहुत ज्यादा आसान है। लिंटनर्स मॉडल जो है, इस मॉडल में हमको यहाँ पे ना पी कैलकुलेट नहीं करना, हमें यहाँ कैलकुलेट करना है डी वन, यानी हमें ये पता करना है कि अगले साल कंपनी को कितना Dividend देना चाहिए। ये पता करने के लिए हमें इस साल का Dividend पता होना चाहिए, हमें इस साल का ईपीएस पता होना चाहिए और टारगेट पे आउट से मल्टीप्लाई करेंगे। जब इस साल के ईपीएस को टारगेट पे आउट से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्चुअल में यहीं पे डी वन आ जाएगा।
पर हम फिर भी उस D1 में से D0 minus करेंगे, जो डिफरेंस आएगा उसमें एडजस्टमेंट फैक्टर मल्टीप्लाई करेंगे। अब ऐसा क्यों कर रहे हैं भैया, ये इतना गंदा सारा फॉर्मूला क्यों लगा रहे हैं? क्योंकि कंजर्वेटिज्म नाम की भी कोई चिड़िया होती है। ये मेथड इतना अच्छा मेथड है जो कि आपको सिर्फ डिविडेंड्स के बारे में नहीं सिखाता, जिंदगी के बारे में सिखाता है। नहीं समझ में आया? मैं समझाता हूं, समझो मेरी बात। एक बार के लिए मान लेते हैं कि आपकी इस साल कमाई हुई है 10 लाख रुपए, पिछले साल आपकी कमाई हुई थी 4 लाख रुपए। पता आपको 4 लाख में से आपने 3 लाख रुपए खर्च कर दिए थे, ठीक है ना। Just to give you a frame point here, मैं आपको सिर्फ समझाने के लिए एक एग्जांपल डेवलप कर रहा हूं कि मॉडल जिंदगी के बारे में क्या-क्या सिखाता है। तो फिर से सुनो, अपना जो अर्निंग्स है पिछले साल का, लास्ट ईयर, वो था 4 लाख रुपए, हमने उसमें से एक्सपेंडिचर किया था 3 लाख रुपए का, तो इसको हम 75% एक्सपेंस कह सकते हैं। इस ईयर हमारी जो करंट ईयर है उस ईयर हमारी इनकम हो गई 10 लाख, तो हमारा मन तो उछल उछल के हमको कह रहा है 7 लाख रुपए खर्च दे, 7 लाख रुपए खर्च दे, पर घर के बड़े बूढ़े हमको खर्चने नहीं देंगे। वो हमें बोलेंगे बेटा इधर आ, हमारे तरह से सुन, क्या सुन रहा है। आप उनके पास जाओगे तो वो बोलेंगे सुन, तेरे को खर्चा करना है, मैं बताता हूं कैसे करना है। तुमने लास्ट ईयर 3 लाख रुपए खर्च किए थे, जाहिर सी बात है, चलो उतना तो कर ही लेना, इससे थोड़ा ज्यादा कर लेना। कितना ज्यादा? तो उन्होंने समझाया, देख बेटा तेरा मन कितना है खर्चा करने का। तो आपने बोला देखो मेरा मन तो 7 लाख रुपया खर्च करने का है, क्योंकि मैंने 10 लाख रुपए कमाए हैं और 70% से मैं खर्चा करना चाहता हूं, so I want to spend 7 lakh rupees. उन्होंने बोला देख इतना तो बहुत ज्यादा हो जाएगा, आपने पिछले साल किया था 3 लाख का खर्चा, अभी बोल रहे हो 7 लाख रुपए खर्चे करेंगे, तो आप 4 लाख से अपना खर्चा बढ़ाना चाहते हो। नहीं बच्चा नहीं, गलत बात। आप जितने से अपने खर्चे को बढ़ाना चाहते हो उसका सिर्फ 25% ही खर्चा बढ़ाओ। Now this is this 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 last में is the conservative estimate. ये जो एडजस्टमेंट फैक्टर है यही सडनली आपके खर्चे को बढ़ने से रोक देगा। कैसे? सिंपल है, आप 3 लाख खर्चा कर रहे थे, एज पर दिस ज्ञान 7 लाख माइनस 3 लाख is 4 lakh, 4 lakh का 25% इज ओनली 1 लाख। यानी आप जहां 4 लाख कमा के 3 लाख खर्चे थे, इस मॉडल के भरोसे तो आप 10 लाख कमा के भी सिर्फ 4 लाख ही खर्चोगे। ऐसा क्यों भैया? Because conservatism कुछ होता है। कंजर्वेटिज्म ये सिखाता है कि खुशी के दिनों में अपने प्रोविजंस रेडी करिए ताकि आगे जाकर के जब बुरे दिन आए ना तब आप उसके लिए रेडी रहें। और यही तरीका है लाइफ को भी जीने का। मुझे बहुत अच्छा लगता है ये मेथड। ये हालांकि है डिविडेंड्स पे लागू होता, पर पर्सनली भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। बेसिकली यही कहता है कि ऐसा नहीं है कि एकदम से कमाई बढ़ गई तो खर्चे भी बढ़ा दो, खर्चे एक लिमिट तक बढ़ाओ, वैसे ही डिविडेंड्स भी एक लिमिट तक बढ़ाओ। डिविडेंड बहुत ज्यादा देने का मन है, अच्छा बात है, लेकिन उसका कुछ ही परसेंटेज डिविडेंड देना।
अब इस फॉर्मूले में आप जरूर सोच रहे होंगे ये एडजस्टमेंट फैक्टर का क्या, ये चला करके दिया जाएगा। They will give you adjustment factor का amount, it can be in decimals, it can be in percentage, जैसे भी होगा अप्लाई कर देना, ठीक है। 0.5 आया तो इसका मतलब क्या होगा, इट विल बी 50%। 0.6 आया तो इसका मतलब क्या होगा, 60% एंड सो ऑन, ठीक है। यही था Dividend के बारे में सारा जानकारी जो कि मेरे हिसाब से यहां पे हम लोग रैप अप कर पाए हैं। लो जी, यहां तक के जो भी डाउट्स हैं, जो भी समस्याएं हैं, सब प्लीज पूछ लीजिए। Dividend पूरी तरह रैप अप हो गया है। आप कोई भी सवाल आज के इस रिवीजन को करने के बाद कोई भी कैसा भी उठाइए सवाल, डेफिनेटली बनेगा, ठीक है। एंड मेरा रिकमेंडेशन पता क्या है, अब इस मौके पे आकर के ना मैं आपको यही कहूंगा कि रिगार्डलेस ऑफ द फैक्ट कि आपने कहां से क्लासेस ली हो, यस एकदम सच बोल रहा हूं मैं, आपने मेरे से क्लास ली हो, किसी से भी क्लास ली हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। मैट को साइड कर दीजिए, अब उस मैट के भरोसे मत रहिए। आप इतने एडिक्टेड हो चुके हैं उस मैट के कि आप मत देखिए उसको। आपके पास स्कैनर्स हैं? नहीं है तो जाओ खरीदो, स्कैनर लो, उसको सॉल्व करो और देखो आपसे सवाल बन रहे हैं क्या, इसका रीजन है। स्कैनर में जो क्लास ऑफ क्वेश्चंस है ना, वो एक्चुअल में एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस हैं। तो आप ये मत देखो कि यार फलाने टीचर ने, फलाने मास्टर ने तो अपनी मैट में इतना हार्ड सवाल डाल रखा है, क्या पता हार्ड सवाल एग्जाम में आता ही नहीं है कभी। तो ऐसे में हम क्यों अपने आप को टॉर्चर कर रहे हैं by doing hard and hard questions. वैसे सच्चाई ये भी है कि आप कितना भी हार्ड सवाल प्रैक्टिस करके जाएं, अगर एग्जाम में एक हार्ड सवाल जेन्युइनली आ गया तो वो बनेगा भी नहीं हमसे। तो इसीलिए थोड़ा सा ना हमेशा एवरेज लेवल प्रिपरेशन के बारे में प्रिपेयर पूरा करो, मैं मना नहीं कर रहा हूं, बट एक एवरेज माइंडसेट के साथ सोचना चाहिए कि कल को पेपर टफ आया तो मैं कैसे मैनेज करूंगा। और इसीलिए मैं कहता हूं कि आप पास्ट टर्म के पेपर्स को जरूर से सॉल्व करें, देखिए पास्ट में क्या आया, क्या वो बन रहा है क्या मेरे से या नहीं बन रहा। जैसे अभी मैंने दो वॉल्टर के सवाल कराए, बने ना आपसे, तो मतलब आता है अपने को। ऐसे ही मैं तो चाहूंगा कि जितने भी स्कैनर्स हैं उन सबको शिद्दत से आप सॉल्व करें। काफी तो मैं ही करवा दूंगा, बात बाकी आप जरूर करें, इससे आपको एक कंफर्ट आ जाएगी कि एग्जाम में हम क्वेश्चंस बना पाएंगे या नहीं बना पाएंगे। क्लियर है? परफेक्ट। आप चरण बोल रहे हैं, श्री चरण बोल रहे हैं कि सर बड़ा मजा आया, रिवीजन भी हो गया, क्लास भी आपसे लिया था, क्या बात है, करेक्ट। अर्णव बोल रहे हैं सर अकाउंट्स में भी हम लोग पढ़ते हैं कंजर्वेटिज्म, एकदम सही बोल रहे हैं, करेक्ट। अर्णव ने एक अच्छी ऑब्जर्वेशन रखी है कि गवर्नमेंट कंपनी लॉस में भी होती है तो भी Dividend देती है, क्योंकि गवर्नमेंट खुद उसमें शेयर होल्डर है, गवर्नमेंट को तो पैसा चाहिए ना। तो एकदम सही बात है, बहुत अच्छी ऑब्जर्वेशन है। सर इक्विटी रिस्क प्रीमियम क्या होता है? वेल, बहुत सिंपल है। हम देखो जब फॉर्मूला लगाते हैं R F plus R M minus R F into beta, तो जब सिर्फ इस ब्रैकेट के अंदर की बात करते हैं तो उसे हम कहते हैं मार्केट रिस्क प्रीमियम।
और जब इसी मार्केट रिस्क प्रीमियम को बीटा के साथ मल्टीप्लाई कर दें तो ये बन जाता है इक्विटी रिस्क प्रीमियम। और जब इसमें आरएफ जोड़ दें तो ये बन जाता है केई, यानी कि सीएपीएम मॉडल। मजा आया, मजा आया, चलो बढ़िया। बच्चे बोल रहे हैं मजा आया, यही मेरा रीजन था कि यार ये सेशंस करने हैं और आई होप आपको मजा सच में आया होगा। चलो जाने से पहले ना एक बार Leverage भी फिनिश करने का मन है, ताकि नेक्स्ट डे यानी कल वापस छह बजे जब मिलेंगे ना तब वापस इधर अपने Leverage के सीधे सवालों से शुरू कर पाएंगे। तो मैं चाहता हूं Leverage को एक बार हम वापस देख लें। अगेन मैं वैसे ही करवाऊंगा आपको रिविजन जिससे कम समय में ज्यादा रिविजन हो जाए। क्लियर? तो आइए फटाफट शुरू करते हैं Leverage। Leverage की अगर मैं बात करूं तो देखो Leverage कैसे पढ़ना चाहिए। Leverage पढ़ने के लिए सबसे पहले इनकम स्टेटमेंट पता होना चाहिए। मैंने ये कितनी बार बोला है क्लास में, मुझे खुद को याद नहीं कि Leverage का सवाल बिना इनकम स्टेटमेंट बनाए नहीं बन सकता। कई बच्चे शयाने होते हैं, बोलते हैं नहीं नहीं हम बना लेंगे, थोड़ी देर बाद बनाना ही पड़ता है बाद में। तो क्यों ऐसा करने का, पहले इनकम स्टेटमेंट बनाने की एक हैबिट रखिए। कोई भी सवाल आया इनकम स्टेटमेंट बनाइए, क्योंकि उससे आपको हर एक अमाउंट का पता चल जाता है, है ना, आप आराम से सारे फॉर्मूले लगा सकते हैं। जैसे कि इनकम स्टेटमेंट की अगर हम बात करें तो बहुत सुंदर तरीके से यह है अपनी इनकम स्टेटमेंट अपने सामने। सबसे पहले लेते हैं सेल्स, सेल्स में से माइनस करते हैं वेरिएबल कॉस्ट, आता है कंट्रीब्यूशन, मार्जिनल कॉस्टिंग याद है, यस ये वही है। इसमें से हम फिक्स कॉस्ट माइनस करते हैं, आता है ईबीआईटी। ईबीआईटी का मतलब होता है earning before interest and tax. यहां जो फिक्स कॉस्ट माइनस हुआ है ये फिक्स कॉस्ट होता है ऑपरेटिंग नेचर का, फाइनेंसिंग नेचर का नहीं, यानी इसमें इंटरेस्ट इंक्लूडेड नहीं होना चाहिए। अदर देन इंटरेस्ट जो फिक्स कॉस्ट होंगे वही होने चाहिए। इसके अलावा ईबीआईटी आने के बाद में हम इंटरेस्ट माइनस करते हैं तो आता है ईबीटी, ईबीटी में से टैक्स माइनस करते हैं तो आता है पैट, पैट में से प्रेफरेंस Dividend माइनस करते हैं तो आता है पाफेश, और पाफेश को डिवाइड करते हैं by number of equity shares तो आता है ईपीएस। ये है इसका पूरा डिस्प्ले, पूरा इनकम स्टेटमेंट यही है और बहुत मजेदार है। क्लियर? तो यहाँ पे कैसे किस पे क्या कैलकुलेट होगा आपको एक अंदाजा लग गया। सेल्स है, सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट माइनस हुआ आया कंट्रीब्यूशन, कंट्रीब्यूशन में से ई, फिक्स कॉस्ट माइनस होकर के ईबीआईटी, ईबीआईटी में से इंटरेस्ट माइनस होकर के ईबीटी। आपकी जानकारी के लिए मैं बता देता हूं कि इसमें से कुछ इंपॉर्टेंट आइटम्स है जिसका आपको ख्याल होना चाहिए। पहला इंपॉर्टेंट आइटम है सेल्स, दूसरा इंपॉर्टेंट आइटम है कंट्रीब्यूशन, तीसरा इंपॉर्टेंट आइटम है ईबीआईटी, चौथा इंपॉर्टेंट आइटम है ईबीटी, पांचवा इंपॉर्टेंट आइटम है ईपीएस।
That's it. अब आप यहां देखेंगे तो मैंने अलग-अलग तरह के बॉक्स बनाए हैं, कुछ बड़े कुछ छोटे, कुछ रीजन है इसके पीछे। रीजन ये है कि यहां पे एक नहीं दो सेट ऑफ फॉर्मूले यूज होते हैं। एक फॉर्मूले होते हैं जिसमें आप सिंगल फाइनेंशियल स्टेटमेंट को देख करके अपना फॉर्मूला बनाते हो, और एक होता है जिसमें आप डबल फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को देख करके अपना फॉर्मूला बनाते हो। तो एक फॉर्मूले में परसेंटेज चेंज यूज होता है, एक में नहीं होता। इसी हिसाब से वो फॉर्मूले हमें समझने हैं कि वो फॉर्मूले क्या-क्या हैं। आइए जी फॉर्मूले की बात करें तो सबसे पहले आता है डीओएल। डीओएल का मतलब होता है डिग्री ऑफ ऑपरेटिंग Leverage. ये ऑपरेटिंग Leverage को मेजर करता है। आप पूछेंगे ऑपरेटिंग Leverage क्या होता है, तो मैं आपको बता दूं ऑपरेटिंग Leverage होता है वो ऑपरेशन का रिस्क जो आपने अपने सर पे ले लिया क्योंकि आपने फिक्स्ड कॉस्ट को सलामी दी। नहीं समझ में आया? मैं समझाता हूं। मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं। मान लो एक मॉल है, मॉल में ना आपको एक दुकान खोलनी है खाने पीने की। मॉल में दुकानें खाने पीने की ज्यादा चलती है। आपको एक खाने पीने की दुकान खोलनी है। मॉल वाले ने आपको आकर के बोला सुनो तुमको रेंट देना होगा 2 लाख रुपए महीना। आपने बोला सर कोई और स्कीम बता दो। उन्होंने बोला चलो कोई बात नहीं, जो भी कमाओगे उसका 20% मेरे को देना होगा। मैं एक बात बताऊं, अगर आप नौसिखिए हैं, बिजनेस में नए हैं, तो ये सेकंड वाला ऑप्शन ले लेना। सेकंड वाले ऑप्शन में ना आपका जो रेंट है now that is tied up to your revenue, यानी अगर आपकी रेवेन्यू हुई तो आपको रेंट देना है, रेवेन्यू नहीं हुई तो रेंट नहीं देना है। Now this is fantastic. इस तरह का बिजनेस जब आप करते हैं तो वहां पे ऑपरेटिंग Leverage नहीं होता, ऑपरेटिंग रिस्क नहीं होती। एंड क्योंकि वहां ऑपरेटिंग रिस्क नहीं होती इसीलिए आपके लिए थोड़ा सा डर कम है। वहीं पे अगर आपने पूरा 2 लाख रुपया कमिट किया होगा और कल को लोग नहीं आते उस मॉल में, कल को लोग आते हैं मॉल में लेकिन आपकी दुकान पसंद नहीं आ रही, तो भी तो 2 लाख रुपए की चंपत लगेगी ना। इसीलिए फिक्स कॉस्ट को सर पे रखना इज वेरी डेंजरस। अगर कभी भी आपने किसी को भी बिजनेस में फेल होते देखा है, डेफिनेटली आपके कोई ना कोई रिलेटिव ऐसे रहे होंगे जो यार वो जिंदगी में फेल होते हैं। आप एग्जाम में फेल होते हो वो पूछते हैं फोन करके, ठीक है, वो जब जिंदगी में फेल होना उनको फोन मत करना, खराब लगता। हम थोड़ा ना उनके जैसे बनेंगे भाई, हम नहीं बनेंगे उनके जैसे। पर एक्चुअल में आपने सुना होगा कि किसी भैया ने दुकान खोली थी, 6 महीने चलाए फिर बंद करनी पड़ गई। सुना है ऐसा कभी? क्यों बताया? क्योंकि जब दुकान खोलते हैं तो उसमें ये ख्याल होना चाहिए कि फिक्स कॉस्ट को कम से कम रखें, हो सके अपना काम खुद ही करें सारा, स्टाफ ना रखें। आप बोलेंगे भैया कैसे हो सकता है बिजनेस बिना स्टाफ के? सब हो सकता है, सब कुछ पॉसिबल है। दुकान खुद खोले, शटर खुद खोले। कई लोगों को इसमें भी ना ऐसा लगता है नहीं यार प्राइड वाली बात आ गई। मेरे को अपने अर्ली दिन याद है जब मैं ट्यूशन पढ़ाने जाता था, एकदम अर्ली डेज, एकदम अर्ली, मतलब मैं उस समय दिखता भी एकदम ही बच्चे जैसा था। तो मैं जाकर के जब शटर खोल रहा था तो मुझे बच्चे ने पूछ लिए थे कि सर कब आएंगे। अब उनको बोलेगा उनकी मैं ही सर हूँ, लेकिन ऐसा होया हुआ है। शटर में मैं खुद ही उठाता था, क्योंकि शटर उठाने के लिए अगर एक आदमी को मैं रख लूं तो मेरा फिक्स कॉस्ट आ जाएगा मेरे कॉस्ट स्ट्रक्चर में, और जैसे ही कॉस्ट स्ट्रक्चर में फिक्स कॉस्ट आ जाएगा there will be an operating risk. उसे ही हम मेजर करते हैं through degree of operating leverage. तो एक बिजनेस करते वक्त ये सीखना बहुत ज्यादा जरूरी है कि ऑपरेटिंग रिस्क को कम रखो, और उसको ऑपरेटिंग रिस्क को कम करने के लिए फिक्स कॉस्ट को कंट्रोल करना पड़ता है। एनीवेज, इसके ऊपर और कभी गहराई में चिंता करेंगे। अभी के लिए डीओएल कैलकुलेट करने के लिए हमें फॉर्मूला लगाना है कंट्रीब्यूशन बाई ईबीआईटी। अब अगर इसको आप गौर करेंगे तो ये था हमारा कंट्रीब्यूशन। जरा इनको थोड़ा सा हटा देता हूं मैं। ओके, तो अब वापस फॉर्मूला दिखाता हूं आपको मैं। आपको डीओएल कैलकुलेट करना है ना, उसके लिए फॉर्मूला होगा कंट्रीब्यूशन बाई ईबीआईटी। आपको डीएफएल जब कैलकुलेट करना होगा तो फॉर्मूला होगा ईबीआईटी बाई ईबीटी। मस्त है एकदम, सिंपल है याद करना। कंट्रीब्यूशन बाई ईबीआईटी, दूसरे वाले का क्या होगा ईबीआईटी बाई ईबीटी, तीसरे वाले का क्या होगा कंट्रीब्यूशन बाई ईबीटी। यकीन नहीं होता है, फॉर्मूला देख लीजिए। ये देखिए, पहला फॉर्मूला कंट्रीब्यूशन बाई ईबीआईटी, दूसरा फॉर्मूला ईबीआईटी बाई ईबीटी, तीसरा फॉर्मूला कंट्रीब्यूशन बाई ईबीटी। दिख गए फॉर्मूले भैया? बहुत सिंपल फॉर्मूले हैं। हाँ जी, एकदम सिंपल है। इसके अलावा यहां पे इन फॉर्मूलों को थोड़ा छेड़छाड़ करना आपको आना चाहिए। जैसे कंट्रीब्यूशन को ईबीआईटी प्लस फिक्स कॉस्ट भी लिखा जा सकता है। आप बोलेंगे ये कैसे हुआ, मैं समझाता हूं। अगर आपके पास कंट्रीब्यूशन है और आप उसमें से फिक्स कॉस्ट माइनस करते हैं तो ईबीआईटी आ जाता है। तो यार यही फिक्स कॉस्ट अगर यहां से यहां ले जाएं तो भी तो फॉर्मूला बनता है कंट्रीब्यूशन का। सो कंट्रीब्यूशन को ईबीआईटी प्लस फिक्स कॉस्ट लिखना आना चाहिए। भैया ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है क्योंकि एग्जाम में या क्वेश्चंस में कई बार ये लोग फंसाते हैं। आपको ऐसा सवाल बना के देंगे कि अगर आप इस फॉर्मूले से बनाओगे तो नहीं बनेगा और इस फॉर्मूले से बनाओगे तो बन जाएगा। तो ये थोड़ी क्लैरिटी रखिएगा, थोड़ा छेड़छाड़ करना आना चाहिए सवालों के साथ। इसके अलावा डीएफएल की बात करें तो डीएफएल में भी देखो ईबीआईटी ऊपर है तो नीचे ईबीटी को कैसे तोड़ा, ईबीआईटी में से इंटरेस्ट माइनस कर दिया, या फिर आप ईबीआईटी को ईबीटी प्लस इंटरेस्ट लिख सकते हैं। अब ये तो आपके ऊपर है, आप किस तरह से अपने सवाल को मैनिपुलेट करना चाहते हैं, बट आना चाहिए मैनिपुलेट करना, ये याद रखना। ओके, इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ परसेंटेज चेंज के भी सवाल हैं, जिसमें डीओएल कैलकुलेट करना है तो फॉर्मूला होता है percentage change in EBIT by percentage change in sales. अब इसके लिए आपको लेवल्स याद करने पड़ेंगे। लेवल बीच वाला बहुत इंपॉर्टेंट है ईबीआईटी, फिर ऊपर वाला लेवल है और फिर लास्ट वाला लेवल है। तो अगर आपको डीओएल चाहिए तो percentage change in EBIT by percentage change in sale, ये उल्टा जाता है, ठीक है। अगर आपको डीएफएल चाहिए तो percentage change in EPS by percentage change in EBIT. अगर आपको डीसीएल चाहिए तो percentage change in EPS by percentage change in sales. इसको भी विजुअलाइज कर लेते हैं।
इसको विजुअलाइज करने के लिए ये रहा percentage change in EBIT by percentage change in sales, this is DOL. DFL के लिए percentage change in EPS by percentage change in EBIT, बीच वाला वैल्यू, एंड लास्ट वाले में होगा percentage change in EPS by percentage change in sales. अब इसी में अगर आप देखें तो मैंने ना रेयरली अप्लाइड बोल करके दो फॉर्मूले लिखे हैं। ये फॉर्मूले कब लिखे हैं पता है? कई बार Leverage के बहुत कम चांस होते हैं वैसे इसके, लेकिन कई बार Leverage में ना प्रेफरेंस Dividend सवाल में इंक्लूडेड रहता है। जब सवाल में प्रेफरेंस Dividend इंक्लूडेड रहे और खास करके उसके Dividend को कैलकुलेट करने के इनपुट्स दिए हुए रहे तो बहुत सतर्क हो जाइएगा। आपका डीएफएल और डीसीएल का फॉर्मूला बदल जाएगा उसकी वजह से। आपका डीएफएल के फॉर्मूले में आप लेते हैं EBIT in the top, EBT in the denominator. तो ईबीटी दरअसल होता क्या है? That is EBIT minus interest. तो यहां तक तो सब ठीक है, लेकिन जब ये कर ही रहे हो तो इसमें से पीडी भी माइनस करना, लेकिन पीडी को डिवाइड बाय 1 माइनस टी करना पड़ेगा। क्यों? मैं ये चेक करना चाहता हूं चैट में, मैं ये जानना चाहता हूं कि किस किस बच्चे को ये याद रहा कि पीडी को डिवाइड क्यों करते हैं, डिवाइड बाय 1 माइनस टी क्यों करते हैं। मुझे बताओ जरा चैट में, जरा इसको तो चेक करूं मैं। बोलो जी, बोलो जी, बोलो जी। मैं ये जानना चाहता हूं कि ये किस किस को याद है कि पीडी को डिवाइड बाय 1 माइनस टी क्यों करते हैं, what is the logic. तब तक मैं सवाल का जवाब दे देता हूं। I think Arsalan पूछ रहे हैं कि भैया ये परसेंटेज चेंज का फॉर्मूला हम क्यों यूज करते हैं। ये परसेंटेज चेंज का फॉर्मूला दरअसल एप्लीकेटिव फॉर्मूला है। आगे आने वाले सवालों में आप ये सीखेंगे कि ये मदद कैसे करता है। ये मदद आपकी करता है ये बता करके कि आपके बिजनेस की सेंसिटिविटी क्या हो जाएगी। जैसे सवाल कैसे बनते हैं, सवाल ये बनते हैं कि कल को अगर हमारी सेल 10% से घट जाए तो बताओ ईपीएस कितने परसेंट से घटेगा। अगर आपको ये पता करना है तो ये परसेंटेज चेंज वाले फॉर्मूले यूज होंगे। कैसे मैं बताऊंगा, ठीक है, लेकिन ये मस्त है। ओके, काफी बच्चों को याद रहा यार। I am I am very very surprised, but काफी बच्चों को याद था कि भैया बिफोर टैक्स करने के लिए ये करते हैं, क्योंकि आप ईबीआईटी जो ले रहे हो ना, ईबीआईटी बिफोर टैक्स आइटम है, उसमें से आपने इंटरेस्ट माइनस किया वो भी बिफोर टैक्स आइटम है, पर इसमें से पीडी माइनस मत कर देना, पीडी आफ्टर टैक्स आइटम है। तो बिफोर टैक्स आइटम में से आफ्टर टैक्स आइटम माइनस ऐसे नहीं हो सकता, उसको बिफोर टैक्स बनाना पड़ेगा, और बिफोर टैक्स बनाने के लिए डिवाइड बाय 1 माइनस टी करना पड़ेगा। क्या बात है, मजा आया भाई, मजा आया, बहुत बढ़िया बच्चा लोग, बहुत बढ़िया। तो ये पीडी को आपने डिवाइड किया 1 माइनस टी से, इससे ये प्री टैक्स हो गया और इसको माइनस किया। अब इसके पीछे का रीजन क्या है भैया, क्यों पीडी माइनस हो रहा है? पीडी माइनस हो रहा है because of capital gearing ratio. Capital gearing ratio आपको ये याद दिलाना चाहता है कि ये प्रेफरेंस वालों को सौतेला समझो, अपना नहीं।
अगर कल को कुछ भी हुआ तो ये भी अपना हिस्सा मांगने आएगा। अगर तुमने पैसे कमाए ना, ये अपना फिक्स हिस्सा मांगने आएगा। इक्विटी वाले के जैसा कोई नहीं है। आप खुद सोचो, बैंक वाला इंटरेस्ट फिक्स है, आएगा लेके जाएगा, फिक्स मतलब अमाउंट फिक्स्ड है। प्रेफरेंस वाला Dividend फिक्स्ड है, वो डिफर नहीं करता है, उसका परसेंटेज पता है, उसका फेस वैल्यू पता है, वो मांगेगा ही मांगेगा उतना। लेकिन इक्विटी वाले को जो बोलो वो मान लेता है, मतलब देगा हम ठीक है, नहीं देगा ठीक है। तो इक्विटी के जैसी क्षमता प्रेफरेंस की नहीं है। ये प्रेफरेंस वाले भी हमारे लिए एक फिक्स कमिटमेंट से कम नहीं है, एंड इसीलिए इनको भी Dividend के फॉर्मूले में इंक्लूड किया गया है। वेरी नाइस फॉर्मूला, कभी कभार यूज होता है, पर जब भी होता है ख्याल रखिएगा इस बात का। इसी तरह डीसीएल के फॉर्मूले में भी एक बदलाव आएगा। फॉर्मूला होता है कंट्रीब्यूशन बाय ईबीटी, लेकिन अगर ईबीटी के बाद प्रेफरेंस Dividend भी है तो कृपया करके वो भी इसमें से माइनस कीजिएगा, ठीक है ना। तो वो PD divided by 1 minus T यहां पे भी यूज होगा। दोनों पे मैंने रेयरली अप्लाइड लिखा है, लेकिन ये आपके काम की चीज है। क्लियर? लास्ट में एप्लीकेशन ऑफ Leverage, जो I think कोई तो पूछा था ना, असलन पूछ रहे थे कि सर ये कहां यूज होगा, तो ये लो यहां यूज होगा। ये जो परसेंटेज चेंज है ना, ये सारे फॉर्मूले यूज होते हैं ज्यादातर एप्लीकेशन करते वक्त। जैसे कल को अगर सवाल में पूछ ले कि बताओ परसेंटेज चेंज इन सेल्स क्या होगा, तो परसेंटेज चेंज इन सेल्स निकालने के लिए दो तरीके हैं। या तो आप परसेंटेज चेंज इन ईपीएस लें और उसको डीसीएल से डिवाइड कर दें, या तो परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी लें और उसको डीओएल से डिवाइड कर दें। लेजेंड्स ऑलरेडी नो ये क्या हो रहा है, जिनको नहीं पता फॉर्मूले की अदला बदली हो रही है। डीओएल का फॉर्मूला होता है percentage change in EBIT by percentage change in sale. अगर आप थोड़ी सी अदला बदली कर दोगे, ठीक है, तो ये फॉर्मूला आ जाएगा आपके पास। वैसे ही डीसीएल का फॉर्मूला होता है percentage change in EPS divided by percentage change in sales. तो ये भी अगर आप थोड़ा सा अदला बदली कर दोगे, अगर आपने एलएचएस और आरएचएस को थोड़ा सा मॉडिफाई किया तो आपके ये फॉर्मूले बन करके आ जाएंगे। इसी तरह परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी निकालना है, दो तरीके हैं, परसेंटेज चेंज इन सेल्स पता होना चाहिए और डीओएल पता होना चाहिए। अगर ये आपके पास नहीं है, दूसरा तरीका है परसेंटेज चेंज इन ईपीएस होना चाहिए और डीएफएल होना चाहिए। आखिर में परसेंटेज चेंज इन ईपीएस निकालने हैं, दो तरीके हैं, परसेंटेज चेंज इन सेल्स लेकर के डीसीएल से मल्टीप्लाई कीजिए या फिर परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी लीजिए और डीएफएल से मल्टीप्लाई कीजिए। ये बात याद रखिएगा कि जब भी आपको ईपीएस या ईबीआईटी, ठीक है, जीरो पे लाने का सवाल आएगा, कई बार ऐसे सवाल आते हैं एग्जाम में जहां पे बोलते हैं कि नहीं नहीं हमको तो अपने ईपीएस को जीरो लेके आना है। जब जब इस तरह की बात करें ना तो आप समझ लेना कि जिस भी चीज को चेंज कर रहा है उसका परसेंटेज चेंज आपको 100% अज्यूम करना है।
Now this is a very vital fact. Class में हमने इसके दो तीन सवाल बनाए हैं, लिख के लाया हूं मैं, लिख के लाया हूं इस इंपॉर्टेंट चीज को। यही फायदा होता है एक अच्छा रिवीजन प्लान बनाने का। ये रिवीजन शीट जो मैंने बनाई है सोच समझ के बनाई है। यहाँ पे ये हर चीज को कैप्चर करता है कि कुछ कुछ सवालों में कुछ आइटम को जीरो ले जाने की बात करता है। जब भी जीरो ले जाने की बात करे तो उसको परसेंटेज चेंज हंड्रेड परसेंट ले लेना। जैसे बात किया कि मेरे को ईबीआईटी जीरो लेके जाना है, तो मान लेना सवाल में percentage change in EBIT is hundred percent. वैसे ही सवाल में दिया रह सकता है हमको ईपीएस को जीरो लेके जाना है, ईपीएस को जीरो लेके जाने का मतलब हो गया percentage change in EPS is equal to hundred percent, ठीक है ना। तो ये चीज का ख्याल रखिएगा। यहां लिखा है मैंने कि जब जब ईपीएस और ईबीआईटी को जीरो तक लेके जाना होगा तो उस समय उनका परसेंटेज चेंज को हंड्रेड परसेंट मान लीजिएगा। ऑब्वियसली डिक्रीज हंड्रेड, डिक्रीज बाय हंड्रेड परसेंट होता है वो, ठीक है। ये था अपना Leverage का रिवीजन, खत्म। Leverage Dividend दोनों भैया कैसे रिवाइज कराए भैया, करवा दिए भाई, दोनों रिवीजन हो गए। हालांकि हमको अभी Leverage के कई सवाल प्रैक्टिस करने हैं नेक्स्ट क्लास में, जो कि कल छह बजे वापस होगी। आज जिस तरह आप सभी लोग का प्यार मिला, आप सभी लोग आज लाइव आए, कल भी मैं उम्मीद करता हूं आप लोग लाइव आएंगे इसी टाइम पे छह बजे, और तब हम Leverage के सबसे पहले सवाल करेंगे। Leverage के सवाल करने के बाद Working Capital डिस्कशन शुरू करेंगे। कल की क्लास बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि कल Working Capital होने वाला है, जिससे मुझे पता आप लोग कांपते हो ना थोड़े, ठीक है, कल मिलेंगे, ठीक है ना। I hope आपको आज का सेशन पसंद आया होगा एंड आज के सेशन में जो कुछ भी हमने किया दोस्तों को जरूर बताना इसके बारे में, हो सके तो इस स्ट्रीम को शेयर करना दोस्तों के साथ। जस्ट इन केस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो, Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया तो प्लीज कर लो, एंड लाइक अगर नहीं किया तो वो भी कर लेना। बस आज के लिए इतना ही रखेंगे। I will see you in the next one. तब तक के लिए bye bye, take care, enjoy yourselves please, and please पढ़ाई करते रहिए। I will see you tomorrow at six P M. Bye bye. और जो लोग इसको रिकॉर्डेड देख रहे हैं उनके लिए प्लेलिस्ट की लिंक ना नीचे मिल जाएगी, तो just in case somebody is not watching it live, नीचे प्लेलिस्ट है, प्रॉपर मेंटेन होगी, आप जाकर के एक एक करके रिवीजन कर सकते हैं। चलो see in the next one. बात बाकी फिलहाल एक बार चैट कर लेते हैं बच्चों के साथ जो इतनी देर से पढ़ाई कर रहे हैं। भैया थोड़ी तो बात कर लो हमसे, आओ जी बात कर लेते हैं। Thank you so much, thank you so much, perfect, thank you, thank you. ये अपना पता नहीं, मतलब मेरा कुछ टाइम को लेकर के एस्टिमेशन करेक्ट ही रहता है। मैंने बोला डेढ़ घंटे पढ़ेंगे, एग्जैक्ट डेढ़ घंटे पढ़ाई हुई। आ, बच्चा पूछा है सर Working Capital का एक भी क्लास अभी तक किया नहीं है, रिवीजन होगा क्या मेरे से? I doubt that. अगर आपने Working Capital का क्लास नहीं किया, Working Capital का क्लास कीजिएगा, ठीक है। Working Capital जैसे डिस्कशन शुरू होगा ना, एक बार क्लास से अलविदा हो जाइएगा। Thank you so much जय, नजफ को भी मजा आया, बहुत बढ़िया।
विवेक बोल रहे हैं सर टाइम का पता ही नहीं चला, डेढ़ घंटे पढ़ा दिए और टाइम का पता नहीं चला। ये, ये बात तो है, समय बहुत फास्ट भागता है मेरी क्लास में। Sir last five years scanner question solve कर लेंगे तो एनफ रहेगा क्या? अ, Krishna I would say last five years सबसे इंपॉर्टेंट है, तो अगर आपने वो किया तो ऑब्वियसली अच्छा हो गया, बट अगर समय मिले थोड़ा और प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है। Last ten years would be brilliant, पांच करोगे तो वो सबसे ज्यादा रेलिवेंट है, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बट टेन ईयर्स करें तो मजा ही आ जाएगा। सर दो ही क्वेश्चंस आए हैं क्या पास्ट टर्म क्वेश्चंस में? हाँ, अगर मैं Dividend की बात करूं तो Dividend दो बार आया है, दोनों बार वॉल्टर आया है। ये पिछले, अ, छह टर्म्स का एनालिसिस है, ठीक है। साल दो हज़ार सत्रह, अठारह और उन्नीस, ये तीन साल मिला करके दो बार Dividend का वॉल्टर मॉडल का सवाल आया है। Leverage शायद दो या तीन बार Leverage भी आया है, ऐसा कुछ है। जनवरी तेईस में Working Capital, Working Capital का तो सवाल आएगा ही। अरे बच्चे शायद समझे नहीं, Working Capital और मैनेजमेंट ऑफ रिसीवेबल, इन दोनों टॉपिक से मिला के एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा। ये आप सोचो मत कि आएगा कि नहीं आएगा। मैं क्या बोला, या Leverage आएगा या Dividend आएगा, और ऊपर में या Working Capital आएगा या मैनेजमेंट ऑफ रिसीवेबल्स आएगा, तो आएगा ही आएगा, हंड्रेड परसेंट सवाल आएगा इनमें से। That's the beauty of FM. Perfect, thank you so much Dinesh, thank you so much. Working Capital में कुछ कुछ जगह प्रॉब्लम आए हैं, अगर आए हैं प्रॉब्लम प्लीज पूछिएगा, नहीं तो डाउट्स, डाउट्स पूछिए, डाउट्स पूछेंगे तो जवाब मिलेगा। बनिया बुद्धि, यस यस एकदम सही है। सोनम बोल रही है भैया दो घंटे पढ़ा दो यार, डेढ़ घंटे में कुछ हो नहीं रहा है, डे-, दो घंटे, चलो ठीक है, उसमें भी गौर किया जाएगा, will think over that. हाँ, अब अगर Working Capital आपने क्लास करी है, ग्रिप नहीं आ रही तो रिवीजन करो, ग्रिप आ जाएगी। बच्चे ख्-, अ, ख्वाब देख रहे हैं कि भैया Leverage आ जाए एग्जाम में, एकदम सही है। लिंटर्स मॉडल एक बार वापस एक्सप्लेन करने की बात हो रही है। लिंटर्स मॉडल सिंपल सा मॉडल है, वो अपने को यही समझाता है कि अपने को डी वन क्या देने का है, अगले साल का Dividend क्या देना है, फॉर्मूला जो है बस उस फॉर्मूले को अप्लाई करना है। अपने को ये देखना है पिछले साल क्या दिए थे, इस साल कितना देने का मन है, इस साल कितना देने का मन है कैलकुलेट करना is very easy. आप इस साल की कमाई देख लो और अपना टारगेट पे आउट रेशियो से मल्टीप्लाई करो, तो कितना देने का मन है वो आ जाएगा ब्रैकेट के अंदर, लेकिन इसमें से पिछले साल कितने दिए थे वो माइनस करो। तो ये बीच में जो है ना, ये बीच में आप एक्स्ट्रा Dividend की बात कर रहे हो, कि कितना एक्स्ट्रा Dividend देने का मन है। तो ये मॉडल ये कहता है कि जितना भी एक्स्ट्रा Dividend देना है वो पूरा मत दो, उसका कुछ परसेंटेज ही दो, और वो परसेंटेज एडजस्टमेंट फैक्टर से डिटरमाइन हो जाएगा। सो बस और कुछ नहीं है, ये बहुत सिंपल है। ये होता है D zero plus extra dividend into adjustment factor, that's it. यही है इसका पूरा सार। ये है लिंटर्स मॉडल। क्रेडिट पॉलिसी भी इंपॉर्टेंट है, हाँ एकदम है, मैं मैनेजमेंट और रिसीवेबल्स में कवर करूंगा और इसी पार्ट में है ऑलरेडी, ठीक है। तो ये कल की क्लास में या फिर शायद उसकी नेक्स्ट सेशन में कवर हो रहा होगा, एकदम इंपॉर्टेंट है, क्लास में अच्छे से करेंगे। चलो अभी के लिए इतना ही रखते हैं। I will see you in the next one. Bye bye, enjoy please, have a good night, bye.